Hello everyone, welcome back to this video. तो COA की कंप्लीट वीडियो में आपका स्वागत है। और यार आज की इस वीडियो के अंदर हम जो है COA को कम्प्लीटली पढ़ेंगे, ठीक है। कंप्लीट मतलब कंप्लीट यूनिट नंबर वन से लेके यूनिट नंबर फाइव तक। जैसे हमने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग को एक घंटे के आसपास पूरा कंप्लीट पढ़ा था, बेसिक सारा चीज़ जान लिया था, ठीक है, सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर कर लिए थे। सेम उसी मैनर में हम COA का जो यूनिट नंबर वन से लेके यूनिट नंबर फाइव बनाने वाले हैं, बिकॉज आप लोग बहुत ज़्यादा कमेंट्स कर रहे हो उसके ऊपर कि एक भैया कंप्लीट वीडियो आप अपलोड कर दो। तो यार ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। अगर आप लोग नए हो true Engineer चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब करो, और अगर वीडियो पसंद आती है शेयर कर देना। तो स्टार्ट करते हैं पहली यूनिट से। तो पहली यूनिट में अपन देखने वाले हैं बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कंप्यूटर, ठीक है, डेस्कटॉप कंप्यूटर क्या होता है, रजिस्टर्स क्या होते हैं, और कुछ basic understanding of bus COA के, मतलब जो COA है उसके अंदर बस स्ट्रक्चर है अपने पास, ठीक है, आरटीएल लैंग्वेज हो गई, तो इनके बारे में एड्रेसिंग मोड्स हो गए, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर्स हो गया, तो इनके बारे में अपन डिटेल में थोड़ा सा बेसिक बेसिक करके कंप्लीट करेंगे। बाकी आपको एक कंप्लीट आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से COA आपको रीड करना है, किस तरीके से आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने डेस्कटॉप कंप्यूटर या फिर वॉन न्यूमैन Architecture पे एक वीडियो अपलोड किया, तो ये पहला टॉपिक है, इंपॉर्टेंट है, बेसिक है, वहीं से जाके चेक कर लेना। बेसिकली मैं इसको शॉर्ट में बता देता हूँ, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता क्योंकि ऑलरेडी डाला हुआ कंटेंट। तो पहले अपना कोई भी इनपुट यूनिट होती है, ठीक है, उसके बाद ये अपना सीपीयू है। सीपीयू के अंदर अपना अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट होती है, कंट्रोल यूनिट होती है, साथ में एक रजिस्टर्स भी होते हैं। तो रजिस्टर्स भी आप यहाँ पे बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और वो सीपीयू जो है मेमोरी यूनिट से डायरेक्टली इंटरेक्ट कर जाता है और आउटपुट एज अ प्रोडक्ट अपने को मिल जाता है, या फिर आउटपुट अपने को आउटपुट यूनिट के थ्रू मिल जाता है। तो ये अपना सिंपल डेस्कटॉप कंप्यूटर होता है, जिसको अपन क्या बोलते हैं, अपन इसको बोलते हैं वॉन न्यूमैन Architecture, ठीक है। तो ये बेसिकली वॉन न्यूमैन Architecture के नाम से क्वेश्चन भी आ सकता है, या फिर स्ट्रक्चर ऑफ डेस्कटॉप कंप्यूटर के नाम से भी आ सकता है। एएलयू का काम क्या है, इसमें अर्थमेटिक और लॉजिक यूनिट जितनी भी हैं, मतलब प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन डिवीजन, ठीक है, एंड और, और एक्स और या फिर नॉट, ये सारे लॉजिकल ऑपरेशन परफॉर्म होते हैं। कंट्रोल यूनिट के थ्रू हम सारा लॉजिकल्स और ये डेटा जो है वो सब कंट्रोल करते हैं। इनपुट यूनिट आपको पता ही है क्या क्या होती है, ऑब्वियस ही बात है, कीबोर्ड, ये सारे जो भी इनपुट डेटाज हैं, आउटपुट यूनिट भी आपको पता है, प्रिंटर हो गया, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें इनपुट आउटपुट डिवाइसेस आपको पता है। मेमोरी यूनिट्स क्या होती है, मेमोरी यूनिट्स वही प्राइमरी मेमोरी सेकेंडरी मेमोरी। साथ में मैंने बोला रजिस्टर्स, तो रजिस्टर्स क्या होते हैं, रजिस्टर्स अपना ग्रुप ऑफ फ्लिप फ्लॉप होते हैं या फिर कॉम्बिनेशन ऑफ अ वर्ड, ठीक है, इस तरीके से भी आप रजिस्टर को डिफाइन कर सकते हो। तो रजिस्टर बहुत ही फास्ट होता है as compare to other units, ठीक है, तो इस तरीके से आप रजिस्टर को डिफाइन कर सकते हो। साथ में रजिस्टर भी दो तरीके का होता है, रजिस्टर के दो तरीके होते हैं, एक होता है जनरल पर्पस, एक होता है स्पेशल पर्पस। तो दोनों आपको डिफाइन कर लेना है सिंपल में। वीडियो ऑलरेडी पड़ा हुआ है तो मैं आपको बाद में बताता हूँ। देखा जाए तो वैसे जनरल पर्पस रजिस्टर जो होते हैं, अगर मैं शॉर्ट में बताऊँ तो, तो जनरल पर्पस रजिस्टर्स का काम ये होता है कि उसके अंदर हम या तो डेटा स्टोर कर सकते हैं, या तो फिर एड्रेस स्टोर कर सकते हैं, या इंस्ट्रक्शन स्टोर कर, मतलब कुछ भी काम के लिए आ सकता है। जनरली कोई भी हम यूज़ कर सकते हैं, या तो डेटा स्टोर कर लो या जनरली स्पेशली अगर आप देखा जाए तो जन मतलब जनरल पर्पज़ जो इसका नाम है तो उसमें या तो हम डेटा स्टोर कर सकते हैं, या तो एड्रेस स्टोर कर सकते हैं, या तो इंस्ट्रक्शन, तीनों में से कुछ भी कर सकते हैं। बट जो स्पेशल पर्पज़ रजिस्टर्स होते हैं, स्पेशल पर्पज़ रजिस्टर में हम जो स्पेशली होगा, जैसे प्रोग्राम काउंटर है तो इसमें हम नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन का एड्रेस स्टोर कर सकते हैं। मतलब एक ही जो स्पेशली फंक्शंस हैं, मान लो अगर कोई रजिस्टर जो डेटा स्टोर कर रहा है वो सिर्फ डेटा ही स्टोर कर सकता है, जो रजिस्टर का एड्रेस स्टोर कर रहा है सिर्फ एड्रेस ही स्टोर कर सकता है, जो इंस्ट्रक्शन स्टोर कर रहा है वो सिर्फ इंस्ट्रक्शन स्टोर कर सकता है। This is your special type of registers. बहुत तरीके के होते हैं, पाँच छः आप लिख सकते हो। एग्जाम्पल में प्रोग्राम काउंटर हो गया, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर हो गया, मेमोरी एड्रेस रजिस्टर हो गया, मेमोरी डेटा रजिस्टर हो गया। इस तरीके से आप एक्यूमुलेटर को भी लिख सकते हो। तो ये बेसिक हो गए special purpose registers. General purpose की मैंने बात कर ली, सीपीयू यूनिट्स मैंने आपको बता दी, सीपीयू के अंदर अपना क्या क्या रखा होता है, control unit, arithmetic logic unit और रजिस्टर्स। रजिस्टर की अभी जस्ट बात करिए, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन अगर आता है तो ये काम हो गया। अब मैंने बोला था रजिस्टर अगर क्वेश्चन आता है, जो मैंने पंद्रह क्वेश्चन जो डाल रखे हैं इंपॉर्टेंट फॉर coa, उसके अंदर मैंने आपको एक बात बताई थी, अगर जो जनरल रजिस्टर ऑर्गेनाइजेशन आता है तो उसके अंदर अपने को रजिस्टर डायग्राम बनाना है। तो ये जनरल रजिस्टर ऑर्गेनाइजेशन का डायग्राम समझ लो आप, इस तरीके से आपको परफॉर्म करना है। अगर आप चाहो तो गूगल से भी डायग्राम अच्छे से निकाल सकते हो, जिसके अंदर हम रजिस्टर्स बनाएंगे, ठीक है, R zero, R one, R two, R three, ऐसे करके नॉर्मली एट रजिस्टर्स का आप बना सकते हो। उसके बाद ये कनेक्टेड होते हैं अपने अपने दूसरी दूसरी डिवाइसेस के through with the help of buses. तो ये डायग्राम तो वैसे इसमें आधा अधूरा है, आप लोग गूगल वगैरह से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है, या तो आप लोग मेरा टेलीग्राम चैनल फॉलो कर सकते हो जो True Engineer नाम के, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से मैं आपको ये फोटो दे दूंगा जनरल रजिस्टर्स की, ठीक है, तो वो भी आप फॉलो कर सकते हो। तो मेरे ख्याल से आप लोग पहला क्वेश्चन समझ गए होंगे। अब दूसरा क्वेश्चन है which is called bus organisation. तो मैंने जो पंद्रह क्वेश्चन डाले थे उसके अंदर मैंने अभी तक बस ऑर्गेनाइजेशन की बिल्कुल बात नहीं करी है। तो बस ऑर्गेनाइजेशन पे आप लोग सोच रहे होंगे इंपॉर्टेंट नहीं है, ऐसा नहीं है, बट जो मैंने पंद्रह क्वेश्चन दिए हैं वो मैक्सिमम केसेस में आए हुए क्वेश्चन से मैक्सिमम केसेस का super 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 important topics है। बस और Architecture तो अपना बेसिक अपन थर्ड यूनिट में भी पढ़ ही लेते हैं, बिना बस का कोई काम ही नहीं होता थर्ड यूनिट में, ठीक है, इसीलिए बस Architecture मैंने नहीं दिया। पढ़ना तो आपको बस भी है, पर नॉर्मली बस क्या होती है वो देखते हैं। बस यार, हाँ, ये जो मैं बात करता था रजिस्टर्स की, वो डायग्राम ये वाला है। इसके अंदर आठ रजिस्टर्स होते हैं, zero one two three four five six seven eight, इस तरीके से ये कर सकते हो आप, या तो मैं आपको एक टेलीग्राम में डाल ही दूंगा, ठीक है, फोटो। तो ये हो गया रजिस्टर्स के। अब मैं बात कर रहा हूँ बस की। तो बस का काम क्या है? बस जो होती है वो अपना डेटा को ट्रांसफ़र करती है, मतलब डेटा का ट्रांसफ़र बस के थ्रू ही होता है। जैसे कि अगर मेरे को डेटा ट्रांसफ़र करना है सीपीयू और आईओ के बीच में, इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस के बीच में, तो हम किसके थ्रू करेंगे? With the help of buses. Bus होती है तीन तरीके की, एक होती है एड्रेस बस, एक होती है डेटा बस और तीसरी होती है कंट्रोल बस। तो तीन तरीके की बस होती हैं, तीनों का अलग अलग यूज़ है, तीनों का अलग अलग मतलब चीज़ें हैं, तीनों में अलग अलग डेटा अलग अलग तरीके से ट्रांसफ़र होते हैं। एक में एड्रेस बस नाम से पता चला इसमें एड्रेस ट्रांसफ़र होगा, दूसरे में डेटा बस है नाम से पता चला डेटा ट्रांसफ़र होगा, तीसरे में कंट्रोल, तो ऑब्वियसली बात है कंट्रोल होगा, ठीक है। तो ये हो गई अपनी बस। तो बस के अंदर आप समझ सकते हो। अब इसके अंदर एक और टॉपिक है स्टैक ऑर्गेनाइजेशन। स्टैक ऑर्गेनाइजेशन आप लोगों ने स्टैक पढ़ा होगा। स्टैक क्या होता है, एक अपन स्टैक ऐसे तरीके से मेंटेन करते हैं जो लास्ट में आता है वो पहले निकल जाता है। तो एक LIFO data structure stack, last in first out data structure है, इसके बारे में आप समझ सकते हो। जैसे मान लो अगर स्टैक में ऐसे तरीके इस तरीके से एंट्री होती है, सबसे पहले अपन ने स्टैक खाली था, फिर उसके बाद अपन ने दस भरा, फिर ट्वेंटी थर्टी फोर्टी, तो अब सबसे ऊपर टॉप ऑफ द स्टैक क्या फोर्टी, बट अगर हम रिमूव करेंगे डेटा तो सबसे ऊपर यही जाएगा। तो मतलब जो लास्ट में आया, लास्ट में क्या आया फोर्टी, वही सबसे पहले क्या हो रहा है रिमूव हो रहा है। तो last in first out data structure कहलाता है स्टैक। तो स्टैक रजिस्ट्रेशन अगर आता है तो इस तरीके से आप उसको समझा सकते हो, बेसिक है ये सबको पता है, ठीक है। तो स्टैक जो होती है मेमोरी स्टैक के तरीके यूज़ होती है, तो मेमोरी स्टैक का आप डायग्राम वगैरह सब रूटीन ये सारी चीज़ें लिख सकते हो, बेसिक है। देखो स्टैक अगर आपने डेटा स्ट्रक्चर अच्छे से पढ़ा हुआ है तो स्टैक आपको पता होगा। स्टैक ऑर्गेनाइजेशन का सिंग, अपना सिंगल एक्यूमुलेटर ऑर्गेनाइजेशन भी कहते हैं, जिसके अंदर जिसके अंदर क्या, जिसके अंदर अगर कुछ भी नहीं है, जैसे एड्रेसिंग मोड्स आप पढ़ोगे, टाइप्स ऑफ एड्रेसिंग मोड्स, तो भैया जीरो वन टू थ्री ये एड्रेसिंग मोड्स के क्या है टाइप्स हैं, ठीक है। मैं वो नहीं कह रहा हूँ कि भाई वो उस तरीके से डायरेक्ट एड्रेसिंग मोड इनडायरेक्ट वो अलग चीज़ है। इंस्ट्रक्शन फॉर्मेट समझ लो zero addressing modes, first addressing mode, second addressing, इस तरीके से जो होता है। तो जो जीरो एड्रेसिंग मोड है वो फॉलो करता है स्टैक ऑर्गेनाइजेशन को, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है स्टैक, उस टाइम पे ये इसको आपको काम आएगा। तो स्टैक ऑर्गेनाइजेशन कौन फॉलो करता है भाई, जो कि अपना जीरो एड्रेसिंग मोड है। तो जीरो एड्रेसिंग मोड में हमें कुछ नहीं करना पड़ता, हमें स्टैक में सारे वैल्यूज़ को पहले फिल करना पड़ता है विद द हेल्प ऑफ, हम इनपुट डालेंगे, उसके बाद एडिशन मल्टीप्लिकेशन ये सब ओके अपने को आउटपुट फाइनली मिल जाएगा और अपन उसको एक्स में स्टोर कर देंगे। उस तरीके से अपना स्टैक ऑर्गेनाइजेशन काम करता है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप लोग स्टैक ऑर्गेनाइजेशन भी समझ गए होंगे। तो अपना एड्रेसिंग मोड में या जीरो एड्रेसिंग मोड में स्टैक रजिस्ट्रेशन, अगर ये क्वेश्चन है तो इसको अपन stack registration organization with the help of zero addressing mode के थ्रू कर सकते हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप लोग ये समझ गए होंगे basic understanding of stack organization और ये सारी बाकी चीज़ों के बारे में। अब एड्रेसिंग मोड्स बेसिकली मैंने बात छेड़ी ली तो अब इसको देख ही लेते हैं। देखो पढ़ने के लिए बहुत बड़ा है यूनिट वन, बट यूनिट वन को जिस अकॉर्डिंग मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, जिस अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ, सुनना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो जो टॉपिक मैं बता रहा हूँ वो वो सुनते चलो। देखो एड्रेसिंग मोड्स जो होते हैं आपको पता है, ठीक है, आ, अब बहुत तरीके के होते हैं, बट अगर अपन टाइप्स ऑफ एड्रेसिंग मोड्स बोलें तो आपको direct addressing mode, indirect addressing mode, उसके बाद दस तरीके के होते हैं, increment, auto increment, auto decrement, register indirect, register direct, ये सारी इम्प्लाइड इन इम्प्लीसिट, ये सारी चीज़ें नहीं करनी अपने को। देखो अगर आपसे बोले कि डेटा का ट्रांसफ़र चाहिए with the help of addressing modes, तो अपन अपने को पता है कि भाई इंस्ट्रक्शन रजिस्टर के अंदर तीन चीज़ें होती हैं, एक होती है ऑपरेंड, ऑप कोड और डेस्टिनेशन, ठीक है। इस तरीके से अपन इसमें फॉलो करते हैं। अब इसके थ्रू हमारे पास चार चीज़ें होती है, एक होती है जीरो एड्रेसिंग मोड दूसरी होती है फर्स्ट, तीसरी दो और चौथी तीन, मतलब चार तरीके की होती है। तो ये होती है भाई। ज़ीरो के अंदर अपन स्टैक का यूज़ करते हैं, फर्स्ट के अंदर अपन कुछ मैनिपुलेशन करते हैं, सेकंड के अंदर कुछ और मैनिपुलेशन करते हैं, थर्ड के अंदर भी मैनिपुलेशन करते हैं, बट इनमें कहीं ऐड, कहीं पे मूव, कहीं पे लोड, ये सारी चीज़ें वर्किंग होती है। ज़ीरो वन टू थ्री, ज़ीरो में नहीं होती, वन और टू और थ्री में ऐड, लोड, मूव, इन तरीकों का, और एक्यूमुलेटर्स तो सभी में इनबिल्ट रहता ही है। तो इन तीन चार चीज़ों में अपना ये यूज़ होता है, ठीक है। फर्स्ट रजिस्ट मतलब फर्स्ट एड इसमें और सेकंड इंस्ट्रक्शन में भी और थर्ड इंस्ट्रक्शन में भी, तो इस तरीके से अपन फॉलो करते हैं, ठीक है। तो ये पता होना चाहिए, ये भी इंपॉर्टेंट है, एक बार इसको ज़रूर से ज़रूर चेक करके आना। अब IO system bus, IO system bus क्या होती है भाई? इनपुट आउटपुट बस, जो कंट्रोल यूनिट या फिर आप कह लो सीपीयू। देखो आप लोग सीपीयू के बारे में अच्छे से जानते होंगे कि सीपीयू की वर्किंग बहुत ज़्यादा फास्ट होती है, ये सभी को पता है। अब देखो I/O interface जो थर्ड यूनिट है उसके ऊपर भी थोड़ा सा लाइट सा एकदम डालते हैं, क्योंकि अपने को I/O सिस्टम बस समझनी है, तो थोड़ा सा इधर काम करते हैं। देखो आप जानते हो कि सीपीयू की वर्किंग बहुत ज़्यादा फास्ट होती है, सुपर फास्ट वर्किंग होती है सीपीयू की। अब अपने को I/O के साथ इंटरेक्शन करना है, मान लो आपने एक प्रोग्राम लिखा, उसको आपने एग्जीक्यूट कर दिया तो सीपीयू उसको एलोकेट हो गया। अब सीपीयू एलोकेट हो गया उस प्रोग्राम में, मान लो एडिशन के लिए अपने को मान लो एडिशन करना था प्रोग्राम में, अपन ने फिर उसके लिए ले लिया आई इनपुट आउटपुट नंबर्स, मतलब इनपुट ले लिया, इनपुट के लिए ए में और बी में टू और थ्री स्टोर कर दिया। अब भाई इनपुट ले लिया तो सीपीयू का जो कंट्रोल है वो कहाँ चले जाएगा, इनपुट आउटपुट के लिए। तो ये किसके थ्रू जाएगा, इनपुट आउटपुट बस के थ्रू। तो ये बीच में जो यहाँ पे जा रहे हैं अपन, डेटा का फ्लो हो रहा है, या फिर कह लो सीपीयू से इंटरेक्शन करना है I/O का, सीपीयू को I/O का इंटरेक्शन करना है, तो हम किसके थ्रू जाएंगे, I/O बस के थ्रू जाएंगे। I/O मतलब इनपुट एंड आउटपुट बस तो आप जान ही रहे, बस मतलब वायर्स का कलेक्शन, ठीक है। मैंने आपको बस के बारे में ऑलरेडी छोटे से डिटेल में बता दिया। तीन तरीके की होती है, कंट्रोल अपना कंट्रोल बस होती है, ठीक है, तीन होती है, कंट्रोल बस, फिर उसके बाद अपना डेटा बस, ठीक है, और एड्रेस बस। तो ये तीन तरीके की बसें हैं, उसके थ्रू अपन ये सारी चीज़ें कर लेते हैं, ठीक है। तो अपना जो सीपीयू से इंटरेक्शन है I/O का with the help of bus is known as I/O bus, ठीक है। बस इतना जान लो, क्योंकि सीपीयू की स्पीड बहुत फास्ट है, I/O as compare to CPU बहुत ज़्यादा स्लो है, तो अपने को बीच में एक ऐसा इंटरफेस चाहिए जिसके थ्रू ये डेटा ट्रांसफ़र तेज़ हो जाए, या फिर सीपीयू से जो डेटा हम यूज़ कर रहे हैं I/O के लिए वो तेज़ हो जाए। इसी, इसी कॉन्सेप्ट पे अपना थर्ड यूनिट है पूरा, उसके ऊपर अपन बाद में डिस्कस करेंगे, अभी पहले यूनिट कंप्लीट करते हैं, ठीक है। तो ये तीन इसके डायग्राम बना लेना, control bus, data bus, address bus, जो मैंने आपको बताया, which is your system bus. ये प्रोसेसर हो गई, मेमोरी हो गई, I/O हो गए, ठीक है। इनके साथ ये क्या कर रहे हैं, इंटरेक्ट कर रहे हैं, ब्राउन कलर की लाइन देख ही रहे हो आप लोग। तो इस तरीके से अपन क्या करेंगे भैया, I/O सिस्टम बस के बारे में लिख सकते हैं, ठीक है। तो बस स्ट्रक्चर आप आराम से बता सकते हो, तीनों के बारे में डिटेल में डिस्कशन करना। तो मैं आगे बढ़ता हूँ। अपना मेन काम क्या है, मेन काम कुछ नहीं है, यहाँ पे हमने डिस्कशन कर लिया इंस्ट्रक्शन साइकिल का, ठीक है। फिर अपन ने वॉन न्यूमैन Architecture ऑलरेडी पढ़ लिया था, फिर जनरल रजिस्टर ऑर्गेनाइजेशन देख लिया, बस के बारे में देख लिया, बस, ठीक है। और क्या चाहिए, एड्रेसिंग मोड देख लिया।
अब इसमें बचा है क्या, अब इसमें ज़्यादा कुछ नहीं बचा, अब इसमें बच रहा है R T L which is register transfer language. तो रजिस्टर ट्रांसफर लैंग्वेज क्या होती है उसके बारे में एक बार रीड मारते हैं। अब माइक्रो ऑपरेशन, माइक्रो ऑपरेशन मतलब अभी माइक्रो ऑपरेशन के बारे में बात कर लेते हैं पहले। चलो माइक्रो ऑपरेशन मतलब ऐसे ऑपरेशन जो उसके नाम से है माइक्रो मतलब छोटे ऑपरेशंस, ठीक है। तो छोटे ऑपरेशन मतलब किस तरीके की, जैसे मैं बात करूं आपको ऑपरेशंस, ऑपरेशंस क्या होते हैं जो भी आप जान लो, जैसे मेरे को करना है C is equals to A plus B, मतलब दो नंबर का सम करना है, उसको स्टोर करना है सी में, तो दिस इज़ योर ऑपरेंट, ठीक है। ये सबको पता है ऑपरेंट क्या होता है, ऑपरेटर कौन सा होता है। तो ए और बी ऑपरेंट है और एडिशन क्या है उसमें ऑपरेटर है। तो ये जो परफॉर्म हुआ है वो क्या हुआ, complete performance is known as operation. Operation मतलब आपका जो भी डेटा स्टोर्ड है वो रजिस्टर में स्टोर्ड है with the help of micro operations, ठीक है। तो माइक्रो ऑपरेशंस के अंदर मतलब सिंगल क्लॉक होने वाली है। तो सिंगल क्लॉक अभी थोड़ा सा ये आपका टर्म जो है काफ़ी टफ टर्म हो जाएगा, क्लॉकिंग क्या होती है, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, बट आप इतना जान लो कि सिस्टम कॉल्स इनके लिए अपने को थोड़ा सा ऑपरेशंस के बारे में भी जानना ज़रूरी है। तो भाई ऑपरेशंस अपने जो माइक्रो ऑपरेशन की अगर मैं परफेक्टली बात करूँ तो माइक्रो ऑपरेशंस क्या होते हैं, जो कि छोटे ऑपरेशंस होते हैं, माइक्रो के नाम से ही है, ठीक है। छोटे ऑपरेशन मतलब जो अपने बड़े ऑपरेशंस हैं उनको हम ब्रेक कर देते हैं छोटे ऑपरेशन में विद द हेल्प ऑफ किसकी हेल्प से, ऑब्वियसली बात है यार, अपने जो काम है वो आसान करने के लिए अपन इसको छोटे ऑपरेशन में ब्रेक कर देते हैं। तो यही कॉन्सेप्ट कहलाता है माइक्रो ऑपरेशन। तो एक बार इसको रीड करेंगे ना अच्छे से तो समझ में आ जाएगा। तो आरटीएल की अगर मैं बात करूं तो micro operation performed of information store in more than one registers. तो माइक्रो ऑपरेशन जो है अपने एक से ज़्यादा रजिस्टर्स जो हैं स्टोर कर देता है रजिस्टर्स के अंदर, एक से ज़्यादा रजिस्टर में इसका डेटा इन्फॉर्मेशन स्टोर रहती है, ठीक है। तो इसी लैंग्वेज को अपन जो कहते हैं आरटीएल कहते हैं। अब आरटीएल का जो एक्चुअल यूज़ है वो क्या है, the symbolic notation use to describe the micro operation transfer among register is known as register transfer language. तो ये डेफिनेशन उसकी हो गई। जो अपना नोटेशन है जिससे अपन डिनोट करते हैं किसका, माइक्रो ऑपरेशंस का, ठीक है, उसको कहेंगे अपन RTL, transfer of micro operations through registers. जो माइक्रो ऑपरेशन है उसको हम रजिस्टर के बीच में ट्रांसफर करना, उसको कहलाएगा अपन रजिस्टर ट्रांसफर लैंग्वेज। ये जो लाइन दिख रही है, the symbolic notation use to describe the micro operation transfer among the register is called micro transfer operation. अब मान लो आरटीएल के लिखने को आ गया सात नंबर का, मतलब एक क्वेश्चन होता है ना दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, तो मान लो सात नंबर का आ गया आरटीएल। अब आप आरटीएल में सिर्फ ये लाइन लिख के आओगे क्या? नहीं भाई, सात नंबर का है तो सात नंबर के लिए हमें सबसे पहले माइक्रो ऑपरेशंस को डिफाइन करना होगा, ठीक है। अब माइक्रो ऑपरेशन अपना डिफाइन हो गया, मतलब अपन ने इसको पाँच छः लाइन भर दी, एक आध पैराग्राफ भर दिया। माइक्रो ऑपरेशन मतलब ऐसे ऑपरेशन जो कि छोटे हैं। अब ये मत लिख देना वहाँ पे जो हमने बताया छोटे हैं, फिर बोलेगा कौन से छोटे ऑपरेशन से, मतलब बताना उसको एग्जाम्पल के थ्रू समझाना कि भाई माइक्रो ऑपरेशन ऐसे होते हैं जो परफेक्ट ऑपरेशन होते हैं, उसको सब डिवाइड करते हैं तो वो छोटे छोटे ऑपरेशन जो कहलाते हैं माइक्रो ऑपरेशन कहलाते हैं। उसको अंग्रेजी में लिख के आना, ऐसा नहीं कि भैया भैया ने जो हिंदी में आपको समझा दिया वही कर दिया, नहीं, हम हिंदी में इसीलिए समझा रहे हैं क्योंकि आपको समझ में आए। देखो इंग्लिश में तो कोई भी पढ़ के समझा देगा, ठीक है। तो पहले माइक्रो ऑपरेशन समझाना, माइक्रो ऑपरेशन होने के बाद फिर आएंगे अपन आरटीएल पे। आरटीएल के बारे में पाँच छः पॉइंट लिखेंगे, जैसे RTL stand for register transfer language.
आरटीएल किसके काम पे, किसके ऊपर डिपेंड है, तो RTL is totally depends on micro operations. दो, दूसरा पॉइंट ये हो गया। तीसरा पॉइंट क्या लिखेंगे, आरटीएल के बारे में लिखेंगे कि जो सिंबॉलिक नोटेशन है, जो माइक्रो ऑपरेशन का ट्रांसफ़र रजिस्टर के थ्रू बताएगा, उसको कहते हैं आरटीएल। तो तीन पॉइंट तो अपन ने सीधे बना ली एक ही लाइन से। इस तरीके से आप सीक्वेंस में लिखना स्टार्ट करोगे ना तो काम बन जाएगा, काम आसान हो जाएगा, ठीक है। तो फिर इसका अगर डायग्राम है तो डायग्राम पे क्या जाना, ख़त्म, ठीक है। तो भाई आरटीएल के अंदर ये सारी देखो, मैंने बोला था माइक्रो ऑपरेशंस कौन कौन से होते हैं, अर्थमेटिक माइक्रो ऑपरेशंस हो जाते हैं, नॉर्मल ही है, नॉर्मल सारी चीज़ें नॉर्मल। देखो माइक्रो ऑपरेशंस आप भी पता है कि ऑपरेशंस ही करना है अपने को, तो इस तरीके से आप इसको समझा भी सकते हो। लॉजिकल माइक्रो ऑपरेशन हो गया, ठीक है, उसके बाद अपना लॉजिकल समझा दिए, फिर उसके बाद ख़त्म कर दिए। मास्क ऑपरेशन, मास्क ऑपरेशन मत बताओ, इंसर्ट ऑपरेशन भी मत बताओ, क्लियर ऑपरेशन चाहते हो तो वो बता दो, अदरवाइज़ कुछ मत बताओ। आप तो सिंपल दो ऑपरेशन बताओ, एक हो गया आपका लॉजिकल ऑपरेशन, दूसरा हो गया अर्थमेटिक ऑपरेशन। ऑपरेशन तो बहुत तरीके के आप जानते हो, अर्थमेटिक, ठीक है, उसके बाद क्या अर्थमेटिक कह लेंगे, एडिशन सब्ट्रैक्शन कह लेंगे, फिर मल्टीप्लिकेशन, इतने ऑपरेशन मत समझाओ, एक ही समझा दो। ये सारा पार्ट जो एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन ये सभी के अंदर आ जाता है, इसका नाम होता है अर्थमेटिक ऑपरेशन। अर्थमेटिक ऑपरेशन में सब आ जाता है, addition multiplication subtraction division modular वगैरह, ठीक है। और दूसरा है लॉजिकल, लॉजिकल में एंड और एक्स और ये सब आ जाते हैं, ठीक है। तो अपन ये सिर्फ दो समझा देंगे माइक्रो ऑपरेशंस के, फिर उसके बाद आरटीएल के बारे में डिटेल में लिख देंगे, तो ख़त्म हो जाएगा काम, समझ गए। इस तरीके से सात नंबर आपको मिल जाएंगे। देन आरटीएल हो गया अपना, माइक्रो ऑपरेशन हो गया। अब इसके बाद इंस्ट्रक्शन साइकिल मेरे ख्याल से यहाँ पे नहीं दी है, देख लेना अगर आपको इंस्ट्रक्शन साइकिल गिवन है तो, अदरवाइज हम इसको नेक्स्ट एक अलग से सेपरेट वीडियो में आपको समझा देंगे इंस्ट्रक्शन साइकिल क्या होता है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से पहली यूनिट यहाँ पे लगभग कंप्लीट होती है। अगर इसमें कुछ टॉपिक बच रहा है जो आपको डाउट है तो आप बिल्कुल पूछ लेना। और आपको मैं बता रहा हूँ ये जो मल्टीप्लेक्सर वगैरह का कॉन्सेप्ट है तो एक बार ज़रूर देख के जाना, ऊपर से रीड मार लेना, काम खत्म हो जाएगा। मल्टीप्लेक्सर क्या होता है, डीमल्टीप्लेक्सर क्या होता है। और जो जनरल रजिस्टर्स ऑर्गेनाइजेशन में स्पेशल टाइप्स ऑफ रजिस्टर्स होते हैं ना, जैसे program control, memory control, memory data registers, memory address registers, ठीक है, ये सारे इंस्ट्रक्शन रजिस्टर्स, तो एक एक बार इनका डेफिनेशन पढ़ लो, वैसे तो मैंने बता रखा है। और वॉन न्यूमन आर्किटेक्चर एक वीडियो बनाई कंप्लीट, मेरे ख्याल से सत्रह, पंद्रह सत्रह मिनट की वीडियो है, तो उसमें मैंने ये सब समझा रखा। तो हम लोग यूनिट नंबर वन को कंटिन्यू करते हैं, जो बट rgpv नोट्स के अकॉर्डिंग यूनिट वन जो है यूनिट टू में भी दे रखी है, मतलब थोड़ा इसका जो एडवांस पार्ट है, मतलब जो आधा जो बचा हुआ यूनिट वन है उसको यूनिट नंबर टू के अंदर कर रखा है rgpv के नोट्स के अकॉर्डिंग, बट एक्चुअली देखा जाए तो यूनिट वन का ही पार्ट है। तो इस यूनिट के अंदर जो कि इन्होंने टू के अंदर दिया है, छोटी सी यूनिट बना रखी है बीस पच्चीस पेज की, वैसे तो है छोटी नहीं बड़ी है। तो इसके अंदर अपन जो बात करने वाले हैं इंस्ट्रक्शन साइकिल के बारे में बात करने वाले हैं। दूसरी चीज़ क्या हो गई, इसके अंदर हम कॉन्सेप्ट देखने वाले पूरे इंस्ट्रक्शंस का, टाइप ऑफ इंस्ट्रक्शंस का, और जो अपन ने डिज़ाइंस देख रखी हैं कंट्रोल यूनिट्स की, दो तरीके की होती है, एक होता है हार्ड वायर्ड, दूसरा होता है माइक्रो प्रोग्राम्ड कंट्रोल यूनिट, ठीक है। तो ये जो डिज़ाइंस है कंट्रोल यूनिट्स की, इस मतलब इस लेक्चर के अंदर हम देखने वाले हैं, या फिर आप कह लो इस सेशन के अंदर देखने वाले हैं, जो कि यूनिट टू के अंदर रखा हुआ है, ठीक है। तो अपन एक बार देख लेते हैं, और साथ में एक बार अगर आप लोग बोलेंगे तो भाई आरटीएल के ऊपर भी डिस्कस कर लेंगे। वैसे देखा जाए तो आरटीएल को मैं एक बार और आपको बता देता हूँ। आरटीएल जो है अपनी रजिस्टर ट्रांसफ़र लैंग्वेज है। ये क्या है, सिम्बॉलिक नोटेशन अपना है किसका, माइक्रो ऑपरेशंस का, ठीक है। माइक्रो ऑपरेशन का सिंबॉलिक नोटेशन है, जिसके अंदर माइक्रो ऑपरेशन ट्रांसफ़र करता है रजिस्टर्स के लिए, ठीक है। ये हो गई नॉर्मल आरटीएल। अब माइक्रो ऑपरेशन से अगर मैं बात करूं तो वही हो गया ना, मैंने जो अभी ऑलरेडी आपको बताया था, एक बार तब भी मैं रिवाइज करवा देता हूँ। माइक्रो ऑपरेशन जो होते हैं वो एग्जीक्यूट होते हैं data stored in register. Register के अंदर जो भी डेटा होगा उसमें स्टोर्ड होगा, उसको अपन एग्जीक्यूट करते हैं, माइक्रो ऑपरेशन कहलाता है। ये दो तीन तरीके के होते हैं, वैसे देखा जाए तो तीन से चार तरीके के होते हैं, शिफ्ट, काउंट, क्लियर और लोड, ठीक है। तो ये उसके कह लो एग्जाम्पल हो गए, इसके थ्रू अपन करेंगे। और अगर माइक्रो ऑपरेशन के टाइप्स देखें तो register transfer micro micro operation होगा, लॉजिकल ट्रांसफर माइक्रो ऑपरेशन होगा, अर्थमेटिक माइक्रो ऑपरेशन मैंने डिस्कस किया था, और शिफ्ट माइक्रो ऑपरेशन होगा। चार तरीके के आसपास माइक्रो ऑपरेशन के टाइप्स होते हैं। तो मेरे ख्याल से आप लोग आरटीएल और माइक्रो ऑपरेशन समझ गए होंगे, ठीक है। अब बात करते हैं इस यूनिट के अकॉर्डिंग, जो कि वन का ही सेकंड पार्ट है। तो इसके अंदर अपन वैसे देखा जाए तो इंस्ट्रक्शंस के बारे में पढ़ने वाले इंस्ट्रक्शन बेसिकली आपको समझ में आ गया होगा, और इंस्ट्रक्शन फॉर्मेट भी आपको पता होगा कि किस तरीके से इंस्ट्रक्शन फॉर्मेट होता है मेमोरी के अंदर, ठीक है। तो मेमोरी के अंदर इंस्ट्रक्शन किस तरीके से होता है, वो इसके अंदर तीन पार्ट्स डिवाइडेड होते हैं, memory reference instructions, register reference और इनपुट एंड आउटपुट। देखो reference is basically pointer. Pointer जो आप, आपको पता ना कि वेरिएबल्स का जो भी एड्रेस होगा उसको स्टोर करता है और एक पॉइंट को रेफर कर देता है। तो लगभग ये जो दो मेमोरी रेफरेंस और रजिस्टर रेफरेंस दोनों पॉइंटर के बिहाफ पे वर्क करते हैं, मतलब उसी की तरह वर्क करते हैं। और ये यूनिट को अपन शॉर्ट में कंप्लीट करेंगे बिकॉज ऑलरेडी आपको पता है। इसके अंदर यार देखो इंस्ट्रक्शन साइकिल है। इंस्ट्रक्शन साइकिल क्या होती है? इंस्ट्रक्शन साइकिल ऐसी साइकिल होती है जिसके अंदर हम जो है इंस्ट्रक्शन को कम्प्लीटली फॉलो करें। जैसे अब इसके अंदर आपको ऑपरेंड, ऑपकोड ये सारी चीज़ें मिलेंगी, बट इंस्ट्रक्शन साइकिल के एक्चुअल फेसेस कौन कौन से वो मैं आपको बता देता हूँ शॉर्ट में। इंस्ट्रक्शन साइकिल के एक्चुअल जो फेस है वो है फैच इंस्ट्रक्शन, फिर होगा डिकोड इंस्ट्रक्शन, फिर होगा रीड, ठीक है, फैच, डिकोड, रीड, उसके बाद एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट कर देंगे लास्ट में अपन इंस्ट्रक्शन। तो ये चार फेसेस में जो है इंस्ट्रक्शन साइकिल कंप्लीट होती है। तो इंस्ट्रक्शन साइकिल आपको कंप्लीटली चार फेसेस में होती है और चारों फेसेस को एक एक बार आप मतलब अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हो कि भाई फैच क्या होता है, डिकोड क्या होता है, फिर उसके बाद रीड करना अगर अपने को एड्रेस मेमोरी से कुछ, तो फिर उसके बाद जो चौथा फेस है वो क्या है, एग्जीक्यूट करना है इंस्ट्रक्शन को। तो ये चार फेसेस में कंप्लीट होता है। इसको आप डायग्राम के थ्रू बताएंगे पहले, फिर उसके चारों के बाद एक एक दो दो पाँच पाँच पॉइंट एलेबरेट कर देंगे, दो दो तीन तीन पॉइंट्स, ठीक है। इससे इंस्ट्रक्शन साइकिल कंप्लीट हो जाएगी क्योंकि डायग्राम बन जाएगा। दूसरा इसके अंदर एक आपका क्या है, इंस्ट्रक्शन, इंस्ट्रक्शन साइकिल के अंदर क्या है, एक फ्लो चार्ट टाइप का दे रखा है, ठीक है, तो वो भी आपको कर लेना है। तो लगभग फ्लो चार्ट ये रहा।
तो ये इंस्ट्रक्शन साइकिल का Flow chart है, इसको देख लेना, काम खत्म हो जाएगा। देखो स्टार्ट होगा, मैंने बताया था, फिर फैच होगा, फिर डिकोड होगा, फिर एग्जीक्यूट होगा। एग्जीक्यूट होने से पहले आप यहाँ पे रीड एड्रेस भी कर सकते हो फ्रॉम मेमोरी, ठीक है। फिर एग्जीक्यूट होगा, फिर एग्जीक्यूट चौथे नंबर पे होगा, ठीक है। एग्जीक्यूट होने के बाद अपन इंटरप्ट साइकिल देखेंगे, चेक करेंगे कि कोई इंटरप्शन आया है। अगर जो कोई इंटरप्शन आया है तो प्रोसेस हो गया इंटरप्ट, अगर जो नहीं आया तो यही साइकिल बार बार फॉलो हो जाएगी। तो ये अपना हो गया उसका Flow chart बेसिक, ठीक है। काफ़ी सिंपल है, जो अपन डायग्राम के थ्रू बता रहे हैं ना, जैसे फैच हो गया, फैच के बाद अपना डिकोड होगा, डिकोड के बाद होगा रीड एड्रेस फ्रॉम मेमोरी, फिर उसके बाद हो जाएगा अपना एग्जीक्यूट। तो बस भाई जो ये डायग्राम बता रहे हैं ना उसी को Flow chart के थ्रू एक और बार पागल बना देना है बस। देखो आप सभी को पता है कि स्टार्ट तो स्टार्टिंग से होता है, फिर फैच देखना है अपने को नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन, जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन होगा ना उसको फैच करना है, फिर डिकोड करना है साइकिल को, या फिर डिकोड करना है इंस्ट्रक्शन को, फिर रीड करना है। यहाँ पे एक पार्ट इन्होंने रह दिया, रह गया रीड एड्रेस, ठीक है, कहाँ से, मेमोरी से, तो रीड एड्रेस फ्रॉम मेमोरी। फिर चौथा हो गया एग्जीक्यूशन। अगर जो इंटरप्ट आया, इंटरप्ट आया तो अपन प्रोग्राम जो हो गया अपना, या फिर प्रोसेस जो हो गया इंटरप्ट हो जाएगी, अगर जो नहीं आया तो बार वही फॉलो स्टेप हो जाएगी, ठीक है। तो ये अपना पूरा हो गया क्या, इंस्ट्रक्शन साइकिल। तो बेसिकली इसी को आपको बनाना है, काम खत्म, मार्क्स पूरे मिल जाएंगे। अब इसके अंदर जो यूनिट है, मैंने आरटीएल वगैरह सब पढ़ा दिया। अब इसके अंदर जो यूनिट है उसके अंदर मेन कॉन्सेप्ट जो है वो है भैया डिज़ाइन ऑफ कंट्रोल यूनिट। तो जो कंट्रोल यूनिट का डिज़ाइन दो तरीके का होता है, एक होता है हार्डवायर्ड कंट्रोल, दूसरा होता है माइक्रो प्रोग्राम कंट्रोल यूनिट, ठीक है। तो हार्डवायर कंट्रोल यूनिट के अंदर अपन क्या देखते हैं, तो अपन इस यूनिट के अंदर जो आप जानते हो कि कंट्रोल लॉजिक्स जो होते हैं वो इम्प्लीमेंट होते हैं with the help of gates, flip flop, decoders और अदर डिजिटल सर्किट्स, ठीक है। लगभग लगभग आप इतना जानते हो कि इसका जो मेन काम है आ, अपना जो हार्डवायर कंट्रोल यूनिट का, तो आप सभी को पता है कि कंट्रोल लॉजिक जो इम्प्लीमेंट होते हैं गेट्स के थ्रू होते हैं और फ्लिप फ्लॉप के थ्रू, डिकोडर के थ्रू होते हैं मोस्टली, ठीक है। तो भाई हार्डवायर्ड वही है, हार्डवायर्ड इधर देख लेते हैं डेफिनेशन के according, hardwired control and micro control in hardware organization the control logic is implemented with the gate. जो मैंने आपको बताया था कंट्रोल लॉजिक जो है gates, flip flop, decode and other circuit के थ्रू यूज होता है। और ये जो है अपना जो भी काम है उसको क्या कर देगा, फास्ट कर देगा, फास्ट मोड ऑफ ऑपरेशन है। हार्डवायर्ड जो है फास्ट है बट कॉम्प्लेक्स है, ठीक है। अगर इसमें मॉडिफिकेशन हो गई, मैं बोल रहा हूँ हार्डवायर्ड में अगर हमने मॉडिफिकेशन कर दी तो भाई इसको मॉडिफिकेशन करना बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा। इसमें जो कॉम्बिनेशनल सर्किट्स बनेंगे बहुत ज़्यादा बन जाएंगे, जिसके कारण इसको मॉडिफिकेशन करना बहुत मुश्किल है। तो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है बट ये फास्ट भी है, ठीक है। Hardwired as compare to micro programmed control unit से फास्ट है। अब बेसिकली मैंने हार्डवायर्ड आपको थोड़ा बहुत एक्सप्लेन कर दिया। अब बात करते हैं माइक्रो प्रोग्राम्ड कंट्रोल यूनिट की। तो माइक्रो प्रोग्राम्ड कंट्रोल यूनिट जो है अपना कंट्रोल यूनिट डिज़ाइन का पार्ट टू है। पहला है हार्डवायर्ड कंट्रोल यूनिट, दूसरा माइक्रो कंट्रोल यूनिट। अब इन दोनों के बीच में कभी कभी डिफरेंस भी आ जाता है। तो डिफरेंस में कुछ नहीं, हार्डवायर फास्ट है तो ये स्लो हो गया, वो कॉम्प्लेक्स है तो ये कॉम्प्लेक्स नहीं है, मतलब ईजी टू यूज़ है, फ्लेक्सिबल है। फ्लेक्सिबल मतलब क्या, चेंज करना इसको आसान होता है, ठीक है। और ये इंप्लीमेंट होता है यूजिंग प्रोग्रामिंग अप्रोच। तो भाई हार्डवायर्ड यूजिंग हो रहा था अपना हार्डवेयर के अप्रोच, हार्डवायर्ड जो था ना, हार्डवेयर से इंप्लीमेंट हो रहा था, मतलब फ्लिप फ्लॉप्स, गेट्स वगैरह से, ठीक है। बट माइक्रो प्रोग्राम्ड जो हो रहा है, प्रोग्रामिंग अप्रोच के थ्रू क्या हो रहा है, इंप्लीमेंट हो रहा है, ठीक है। बस ये दो तीन टाइप के आप मतलब लिख सकते हो माइक्रो ऑपरेशंस के ऊपर, ठीक है। तो बेसिकली ये डिफरेंस रहता है। तो मेरे ख्याल से ये जो यूनिट है वो लगभग इन्हीं के ऊपर डिपेंडेंट है। बाकी एड्रेसिंग मोड्स वगैरह आपको पढ़ने हैं, एड्रेसिंग मोड्स, ठीक है, इंस्ट्रक्शन फॉर्मेट अच्छे से पढ़ के जाना। तो भाई बस यहाँ पे अपना यूनिट वन जो होती है लगभग कंप्लीट होती है, बट rgpv के नोट्स के अकॉर्डिंग टू भी यहाँ पे कंप्लीट हो रही है। तो यूनिट वन यहाँ पे अच्छे से हो गई है। अब यूनिट टू के अंदर अपना एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, इसके ऊपर अपन डिस्कस करते हैं। तो फिलहाल यहाँ पे इसको यहीं पे एंड करते हैं यूनिट वन को अच्छे से। मैं फिर से बता रहा हूँ, यूनिट वन के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैंने आपको बता रखे हैं जो फिफ्टीन क्वेश्चंस के अंदर हैं। यूनिट वन, टू और थ्री, थ्री यूनिट अभी और बची उसमें, बट यूनिट वन और टू अच्छे से कंप्लीट किया है। तो फिलहाल अब आगे बात करते हैं यूनिट थ्री के साथ। तो rgpv नोट्स के according unit three which is unit two, ठीक है, मतलब main actual rgpv concept है यूनिट टू। आप पढ़ना स्टार्ट करो, बस काम खत्म। तो यूनिट टू के अंदर मैं थ्री नहीं बोलूँगा, टू बोल रहा हूँ, ठीक है, आप समझदार हो। यूनिट टू के अंदर हम देखने वाले हैं एडिशन, सब्ट्रैक्शन, टूस कॉम्प्लीमेंट्स के साथ और साइंड के साथ। दूसरा बूथ्स एल्गोरिथम, मतलब मल्टीप्लिकेशन भी देखने वाले टूस कॉम्प्लीमेंट के साथ और साइंड के साथ। बट मैं बूथ्स आपको पूरी कंप्लीट नहीं पढ़ाने वाला और ये भी सारी चीज़ें कंप्लीट नहीं पढ़ाऊंगा। आपको पता है मैंने बूथ्स एल्गोरिथम की ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर रखी है, तो बूथ्स एल्गोरिथम जाओ चेक करो, सारा कंप्लीट आ आपको मिल जाएगा। जैसा आप बूथ्स एल्गोरिथम का करोगे ना, वैसे ही आप बाकियों का भी करना है, बट Flow chart सबका अलग अलग है, तो Flow chart के थ्रू आपको सॉल्व करना है। बूथ्स एल्गोरिथम के थ्रू आप समझ जाओगे कि आपको किस तरीके से A B M P Q R जो भी कॉन्सेप्ट वहाँ पे हैं, मतलब एक एम है मल्टीप्लिकेंट्स, क्यू है मल्टीप्लायर, तो इस तरीके से आप समझ जाओगे कि रजिस्टर्स में क्या क्या स्टोर है। सेम फॉर एडिशन में भी वही होगा, बट थोड़ा Flow chart के अकॉर्डिंग वो डिफरेंट होगा, बट कॉन्सेप्ट लगभग सेम रहेगा, ठीक है। तो भाई अब बात करते हैं यूनिट नंबर टू की। यूनिट नंबर टू के अंदर हम यही पढ़ने वाले हैं एडिशन वगैरह। तो बाइनरी आपको सबको आता होगा, डेसिमल से बाइनरी करना अगर जो नहीं आता है तो भाई ये यूनिट तभी बनेगी जब आपको ये आना हो चाहिए, ठीक है। तो पहले ये कंप्लीट करो, डेसिमल से बाइनरी कन्वर्जन, बाइनरी से डेसिमल, तो ये कन्वर्जन आने चाहिए। अब देखो जो एडिशन होता है, सब्ट्रैक्शन होता है, पहले साइंड बाद में बात करेंगे, पहले नॉर्मल एडिशन सब्ट्रैक्शन की बात करते हैं। जैसे मैंने आपको कहा कि फोर प्लस थ्री, तो ये तो आप सभी को पता है, इन दोनों का मैं ऐड करूंगा तो कितना आएगा, सेवन आएगा। बट भाई ये सेवन किस में आया, डेसिमल में आया, हमको चाहिए बाइनरी में, क्योंकि हम coa लगभग हार्डवेयर्स के ऊपर इंप्लीमेंटेशन करते हैं, रजिस्टर्स की बातें करते हैं इनके अंदर, इस पूरे सब्जेक्ट के अंदर। तो भाई हम अब जो बात करने वाले हैं वो कंप्यूटर की फ्लो के ऊपर बात करेंगे, ठीक है, मतलब हार्डवेयर की फ्लो के ऊपर, मैक्सिमम केसेस में यही होता है। तो अब अपन क्या देखने वाले हैं इसके अंदर, यही देखने वाले हैं कि अपने को अब Flow chart या फिर किस तरीके से जो प्रोसेस होने वाली कंप्यूटर किस तरीके से फॉलो करता है। नॉर्मल तो अपन चार और तीन को ऐड करके सात कर देते हैं, क्योंकि नॉर्मल मल्टीप्लिकेशन या फिर नॉर्मल एडिशन आसान होता है, बट भाई कंप्यूटर किस तरीके से प्रोसेस कर रहा है वो देखना ज़रूरी होता है। तो ये हम पूरा इस यूनिट के अंदर कंप्लीट करते हैं। तो मैं आप लोगों को पहले साइन नंबर का नहीं पढ़ा के, क्योंकि साइन नंबर थोड़ा सा अलग है, Flow chart आपको फॉलो करना पड़ेगा, उसकी जगह पे मैं ईजी स्टार्ट करूंगा, क्योंकि ईजीली स्टार्ट होगा तो आपको अच्छे से अच्छा लगेगा, मतलब कोई फ्रिक्शन नहीं आनी चाहिए पढ़ाई के लिए। तो एडिशन और सब्ट्रैक्शन हम पहले टूस कॉम्प्लीमेंट का पढ़ेंगे, ठीक है, फिर साइंड अनसाइंड का देखते हैं। टूस कॉम्प्लीमेंट में क्या होता है, पहले कोई भी कॉम्प्लीमेंट निकालना हो, जैसे नंबर आपका ऐसे करके बाइनरी में वो लिखा हुआ है, ठीक है। इस नंबर को क्या पढ़ेंगे अपन, टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू का स्क्वायर, मतलब ये जीरो जीरो मतलब कुछ नहीं, टू का स्क्वायर मतलब फोर, तो मतलब वन डबल जीरो को बाइनरी में रिप्रेजेंट करेंगे तो मतलब ये होगा डेसिमल का फोर, ठीक है। मतलब नंबर अपना ये है। अगर जो मेरा इस नंबर को मेरे को करना है, यहीं पे कर लेते हैं, जगह नहीं है, तो ये जो नंबर है फोर है ना, तो इसको मेरे को कन्वर्ट करना है वंस कॉम्प्लीमेंट में। तो वंस कॉम्प्लीमेंट में कुछ नहीं, जो वन है उसको जीरो से रिप्लेस कर दो, जो जीरो है उसको वन से कर दो, ये भी जीरो है तो इसको वन से कर दो, this is your ones complement, ठीक है। अब मेरे को टूस कॉम्प्लीमेंट में करना है, तो टूस कॉम्प्लीमेंट में कैसे करूँगा, जो वंस कॉम्प्लीमेंट मैंने निकाला है उसमें प्लस वन कर देंगे, तो बाइनरी में वन प्लस वन जीरो होता है, वन कैरी आ जाएगा, वन प्लस वन जीरो होता है, वन कैरी आ जाएगा और ये वन हो जाएगा। तो इस तरीके से अपन इसको टूस कॉम्प्लीमेंट में लिख सकते हैं। तो मेरे ख्याल से आप लोग समझ गए होंगे। वंस कॉम्प्लीमेंट मतलब जीरो को वन से रिप्लेस कर दो, वन को जीरो से रिप्लेस कर दो। टूस कॉम्प्लीमेंट मतलब जो वंस कॉम्प्लीमेंट आया उसका प्लस वन कर दोगे, टूस कॉम्प्लीमेंट आ जाएगा। तो भाई इस तरीके से अपन कॉम्प्लीमेंट निकालना सीखते हैं। अब क्वेश्चन आ सकता है एडिशन कर लो वंस कॉम्प्लीमेंट में, एडिशन या सब्ट्रैक्शन कर लो टूस कॉम्प्लीमेंट में, ठीक है। तो आप लोग कर सकते हो। जैसे मैंने अगर नंबर दिए चार और सात, तो चार को लिखो बाइनरी में और सात या फिर चार और तीन ले लेते हैं, चलो चार और तीन, ठीक है। चार को लिख लिया बाइनरी में, तीन को लिख लिया बाइनरी में, इन दोनों को ऐड कर लो। तो एडिशन के लिए हमें टूस कॉम्प्लीमेंट से भी ऐड कर सकते हैं, वंस कॉम्प्लीमेंट में भी, जैसा क्वेश्चन में गिवन होगा वैसे। वंस कॉम्प्लीमेंट में क्या है, ये चार को पहले जीरो वन में वन को जीरो में, जीरो को वन में कम वो कर लो, फिर इसको भी किसमें कर लो, जीरो को वन में, वन को जीरो में, फिर वापस दोनों को ऐड कर लो और जो आंसर जाएगा वो भी तुम्हारा कंप्लीट आंसर हो जाएगा, टूस कॉम्प्लीमेंट के अंदर आंसर स्टोर हो जाएगा, ठीक है। तो ये कहलाता है अपना एडिशन और सब्ट्रैक्शन साइंड, नहीं सॉरी टूस कॉम्प्लीमेंट का, ठीक है। अब हम देखने वाले हैं साइंड का। तो साइंड के लिए हमें एक Flow chart की नीड होगी, ठीक है। साइंड को फॉलो करने के लिए हमें चाहिए Flow chart. Flow chart कैसे बनेगा, वो भाई ये रहा Flow chart. एक नंबर होगा ए और बी, अगर मैं एडिशन की बात करूं, अगर जो दोनों नंबर उनका जो एक्स और, एक्स और मतलब एक्स और का साइन ऐसा होता है, ठीक है, प्लस के साथ ये, तो एक्स और का साइन ये आप लोगों को पता होगा, एक्स और मतलब जो ट्रू वैल्यू आ रही है, मतलब वन वन या जीरो जीरो सेम वैल्यू आ रही है, ट्रू वैल्यू नहीं, तो इनका एक्स और क्या होता है, जीरो होता है, और रिमेनिंग वन और जीरो, जीरो और वन उनका वन होता है। तो मतलब जो वैल्यू दोनों सेम आएंगी तो उसका एक्स और जीरो होगा, अलग वैल्यू डिफरेंट आएंगी तो उनका एक्स और वन होगा। तो अगर जो एडिशन की बात करूँ, एक्स और मेरा जीरो हुआ तो मतलब ए एस और बी एस बराबर हो गए, ए एस और बी एस बराबर हो गए तो अपन सीधा ऐड करके अपना आंसर निकाल देंगे, ठीक है। अगर जो वन होता है, वन होता है तो फिर अपन इसका कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे, कॉम्प्लीमेंट निकालने के बाद फिर चेक करेंगे ई, ई मेरा कैरी रजिस्टर है, इसमें मेरा स्टोर होगा कैरी, कैरी के बाद ये फिर स्टेप्स फॉलो हो जाएंगी, बात खत्म। ये बस Flow chart आपको ध्यान में रखना है और यहाँ से आपका साइंड वाला पार्ट कंप्लीट हो जाता है।
ठीक है, साइंड वाला यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। और बात करूँ एडिशन मेरा कंप्लीट हो गया, सब्ट्रैक्शन कंप्लीट हो गया, टूस कॉम्प्लीमेंट के साथ भी कंप्लीट हो गया, क्योंकि टूस कॉम्प्लीमेंट मैंने आपको बताया कोई भी नंबर का टूस कॉम्प्लीमेंट कैसे निकालेंगे, जो नंबर है उसका प्लस जो नंबर है उसका, फिर बाद में कर देंगे टूस कॉम्प्लीमेंट के साथ, आंसर खत्म। वंस कॉम्प्लीमेंट में भी आपको बता दी, जीरो को वन से रिप्लेस करो, वन को जीरो से खत्म कर दो काम, ठीक है। तो टूस कॉम्प्लीमेंट वंस कॉम्प्लीमेंट मतलब वो हो गया आपका। अब बात करते हैं addition complete, subtraction complete, multiplication. Multiplication दो तरीके का होता है, एक होता है साइन और दूसरा भी टूस कॉम्प्लीमेंट। टूस कॉम्प्लीमेंट मतलब बूथ्स, ठीक है। वंस कॉम्प्लीमेंट भी कर लोगे तो कोई दिक्कत ही नहीं है, हो जाना चाहिए वो तो। जैसे एडिशन सब्ट्रैक्शन का कर सकते हो वैसे इसका भी कर लेना। साइन में भी क्या होता है, Flow chart होता है, बूथ्स में भी क्या होता है, Flow chart होता है, तो दोनों का Flow chart के अकॉर्डिंग सॉल्व कर लो। बूथ्स में ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। तो अगर जो नॉर्मली लिखा आता है मल्टीप्लिकेशन तो अपन यूज़ करेंगे बूथ्स का, क्योंकि हर साल बूथ्स ही आ रहा है और बूथ्स का Flow chart लोगों को याद हो जाता है तो रट जाता है। मैंने ऑलरेडी तीन कंप्लीट वीडियो बनाई है, तीनों में एक एक एग्जाम्पल बताया विद Flow chart, तो बूथ्स एल्गोरिथम पढ़ के आना वहाँ से। और डिवीज़न अगर पढ़ना है तो डिवीज़न का भी आपको Flow chart यहाँ पे गिवन है, बहुत बड़ा Flow chart है। अभी तक डिवीज़न प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में नहीं आया है, बट चांसेस हो सकते हैं कभी भी किसी के भी आने के। तो लगभग भाई यहाँ पे अपनी यूनिट जो है उसका एंड होता है। उसके साथ यहाँ पे अब फ्लोटिंग पॉइंट रिप्रेजेंट बचा हुआ है अपना। फ्लोटिंग पॉइंट रिप्रेजेंटेशन भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके ऊपर भी कई बार क्वेश्चन आ चुका है, कई बार आने के चांसेस भी बन जाते हैं इसके ऊपर, तो इसके ऊपर भी एक बार नॉर्मली मतलब बात कर लेते हैं। तो यार इसको अपन तीन टाइप में डिफाइन करते हैं, एक होता है साइन, दूसरा होता है मेंटिसा, तीसरा होता है एक्सपोनेंट, ठीक है। अब साइन मेंटिसा एक्सपोनेंट क्या होता है, जैसे कोई नंबर है, जैसे टू की पावर फाइव है, तो जो फाइव हो गया वो एक्सपोनेंट हो गया, this is your mantissa. And zero क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, जीरो रिप्रेजेंट कर रहा है कि फ्लोट वैल्यू ट्रू है, ठीक है। इस तरीके से अपन फ्लोट का रिप्रेजेंटेशन करते हैं। तो भाई साइन साइन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने के लिए भी अपने को कुछ स्टेप्स फॉलो करनी पड़ती हैं, तो इसको सॉल्यूशन आप लोग देख सकते हो कहीं पे भी, कंटेंट आपको ऑलरेडी प्रोवाइडेड है। तो मेरे ख्याल से ये जो है आपका लगभग सेकंड यूनिट कंप्लीट होती है। अब हम बात कर रहे हैं यूनिट नंबर थर्ड की। यूनिट नंबर थर्ड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और थोड़ा ईजी है, थ्योरी वाला पार्ट है। थ्योरी वाला पार्ट आसान लगता है COA में, तो थ्योरी वाला पार्ट छोड़ना मत, ठीक है। साथ में इसको भी मत छोड़ना, बहुत ही सिंपल है। बूथ्स एल्गोरिथम लिखित में ले लो, आएगी। बूथ्स एल्गोरिथम की तीन कंप्लीट वीडियोस आपको Limitless Learning या फिर कह लो True Engineer चैनल में आपको मिलेगा, यहीं पे यहीं पे यहीं पे मिलेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन के नीचे ऑलरेडी वीडियो पड़ा हुआ है, चेक कर लेना। तो अब हम बात करने वाले हैं यूनिट नंबर थर्ड की। इसको फोर को मिटाओ क्योंकि वन और टू वन के अंदर ही है, ठीक है। तो unit number third super important है और बहुत सारे बच्चों का फेवरेट है ये COA के अंदर, क्योंकि आसान है। आप इस तरीके से समझ सकते हो। यूनिट नंबर थर्ड जो है आसान है, I/O interface नाम है जिसका, तो काफ़ी आसान है। इसके अंदर सिंपल बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं, ईजी है, थ्योरी वाला पार्ट है, इसीलिए बहुत सारे बच्चों को आसान लगता है। तो इसके अंदर हम कुछ नहीं है, इनपुट और आउटपुट ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में बात बात करेंगे। इनपुट और आउटपुट ऑर्गेनाइजेशंस क्या होते हैं, इनपुट और आउटपुट चीज़ें। इस यूनिट के अंदर हम क्या करेंगे, COA से जितना भी डेटा ट्रांसफ़र हो रहा है I/O की तरफ, उसके ऊपर डील करेंगे। बट आपको पता है सी सी पी यू जो है, COA नहीं C P U, C P U जो है वो क्या है, उसकी परफॉर्मेंस हाई है, वो बहुत जल्दी चीज़ को फास्टली वे में कर लेता है। बट इनपुट और आउटपुट में लगता है टाइम।
तो इन दोनों के बीच में जो इंटरेक्शन हमें परफॉर्म करना है तो हम कैसे करेंगे? आप लोग बोलेंगे कि भैया बस लगा ले, बस तो भैया वायर है, वायर मतलब समझते हो ना, इससे थ्रू इसको कनेक्ट कर लें, वो होता है बस, बस मतलब वायर। बट अब हमें बात करनी है तो बीच में हमें कुछ ऐसे इंटरफेसेस की ज़रूरत है जिसके थ्रू ये बातें जो हैं वो इंटरप्शन जो मतलब इंटरप्शन नहीं, इंटरेक्शन जो है वो अच्छा फास्ट हो, स्मूथ हो। तो इसीलिए हम यहाँ पे यूज़ करते हैं I/O इंटरफेसेस का। मेरे ख्याल से इंटरफेस सभी को क्लियर होगा वर्ड, ठीक है। इंटरफेस मतलब दो लोगों के बीच का वो चीज़, ठीक है, कन्वर्सेशन को कहते हैं इंटरफेस, दो चीज़ों के बीच में। जैसे आप यूज़र हो, यूज़र ये वीडियो देख रहा है with the help of internet, तो इंटरनेट क्या हो गया भैया, इंटरफेस हो गया। जैसे कंप्यूटर चला रहे हो, कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, इंटरफेस है, है ना। तो मेरे ख्याल से सभी को इंटरफेस के बारे में क्लियर होगा। तो पूरा चैप्टर इसी के ऊपर है, I/O interface के ऊपर, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल है और काफ़ी आसान है यार, एक बार देखोगे काम खत्म हो जाएगा। अब अपने को पता है कि सीपीयू की जो फास्ट बहुत होता है, ठीक है, तो स्पीड फास्ट है, इसीलिए अपन I/O interface का यूज़ लेते हैं, बिकॉज मेंटेन करके चलें I/O का कनेक्शन और सीपीयू का। अब I/O interface की अगर किसी ने डेफिनेशन पूछ ली क्वेश्चन पेपर में या फिर स्टार्ट कर दिया I/O interface पे ही क्वेश्चन, तो I/O interface कैसे लिखेंगे? I/O interface क्या है अपना कि भाई प्रो एक ये I/O interface क्या है, I/O devices and CPU can not communicate directly, इस तरीके से लिखना। और बट अपने को एक स्पेशल लिंक की नीड होती है, उसी को कहते हैं I/O interface, ठीक है। I/O interface के थ्रू हम जो है डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ठीक है, with the help of I/O interface. तो इस तरीके से आप लिख लेना। अब लोग बोलेंगे कि भाई सीपीयू में ऐसा क्या है, तो भाई सीपीयू में कुछ नहीं है। सीपीयू में क्या है, सीपीयू आप लोग को पता है भाई इसमें रजिस्टर्स है, तो रजिस्टर्स क्या होते हैं भाई, ग्रुप ऑफ फ्लिप फ्लॉप होते हैं। इसके अंदर हम वर्ड्स के स्टोर में डेटा फॉर्मेट रहता है अपना, तो ये सीपीयू की परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करता है, इन्हेंस करता है, ठीक है। अब आप सभी को पता है कि सीपीयू इतना बड़ा नहीं होता साइज़ में, तो इसीलिए भाई आउटपुट और I/O वगैरह हमें नीड होती है। अब वो चार सेकेंडरी चीज़ हो गई। अब ये जो आप डायग्राम देख रहे हो, ये डायग्राम किस चीज़ का है, तो ये डायग्राम जो है भाई सीपीयू का और I/O डिवाइसेस का है। इसके बीच में हम जितने भी ये जो कनेक्शंस हैं या फिर जो कमांड्स हैं, I/O कमांड्स हैं, और इधर जो है वो सीपीयू की प्रोसेसिंग है, मतलब किस तरीके से सीपीयू जो है काम करेगा। तो I/O का यहाँ पे क्या है, कंट्रोल है, ठीक है, कमांड्स कह लो। तो I/O कमांड जो होती है मेरी चार तरीके के ऊपर होती है। I/O कमांड जो चार तरीके की, पहली होती है कंट्रोल कमांड जो कि कंट्रोल रजिस्टर के अंदर होता है, दूसरी होती है स्टेटस कमांड जो स्टेटस रजिस्टर के अंदर मैनेज होता है, इनपुट डेटा कमांड और इनपुट आउट आउटपुट डेटा कमांड, ठीक है। तो वो ये इनपुट ए और पुट भी रजिस्टर्स में स्टोर होता है, कहीं पे इनपुट कहीं पे आउटपुट। तो ये टोटली अपन चार टाइप के लगभग कंट्रोल्स होते हैं I/O के कमांड्स के, ठीक है। और इधर जो है वो सीपीयू की वर्किंग है, मतलब सीपीयू बफर बस मिलेगा, फिर उसके बाद सीपीयू चिप्स होंगी, चिप सिलेक्ट करेगा, उसके बाद रजिस्टर देखेगा, I/O रीड होगी तो I/O राइट होगी तो ये कर देगा। तो इस तरीके से अपना सीपीयू और I/O के बीच का ये डायग्राम है, तो डायग्राम भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ जो सीपीयू है वो आ, मतलब I/O से या फिर इनपुट डिवाइस से, से कनेक्ट कैसे होता है। तो भाई ये जो सीपीयू है इंटरफेस के थ्रू कनेक्ट होता है। तो इंटरफेस बीच में आएगा, उसके थ्रू आईओ से ये क्या करेगा, इंटरेक्शन कर जाएगा। तो ये डायग्राम भी आप बना सकते हो जो मैंने अभी आपको गंदा सा बनाया <laughs> ठीक है, तो इस तरीके से बना सकते हैं। अब भाई इतना अपन ने पढ़ लिया। अब जो स्टैंडर्ड है इंटरफेसेस के, तो आपको पता होना चाहिए, जैसे पीसीआई, ठीक है, नॉर्मली प्रोसेसर और मेन मेमोरी के बीच का जो ब्रिज होता है, एक इसका डायग्राम इस तरीके से होता है, एक प्रोसेसर होती है और एक मेन मेमोरी होती है, इन दोनों को कनेक्ट करके रखता है एक ब्रिज नाम से, है ना। अब ब्रिज और ये पूरा जो पीसीआई बस होती है, पीसीआई बस के अंदर ये होती है मदरबोर्ड के अंदर, ठीक है। तो पीसीआई बस एक्सपांशन बस कहते हैं, ऑन मदरबोर्ड होती है, ठीक है। तो भाई इसके अंदर अपन एडिशन मेमोरी यूज़ करते हैं, S C S I controller भी इसी के अंदर आता है, यू एस बी कंट्रोलर भी आता है और I S A interface भी पी सी आई बस के अंदर आता है। S C S I controller के अंदर अपन डिस्क को कंट्रोल कर सकते हैं, रोम को कंट्रोल कर सकते हैं। डिस्क आप समझ सकते हो डिस्क क्या होती है। यू एस बी कंट्रोलर के अंदर अपन सारी यू एस बी जितने भी होते हैं, गेम्स के पोर्ट्स हो गए, कीबोर्ड्स हो गए, इस तरीके के यू एस बी पोर्ट्स आप सभी ने पहले भी पढ़ रखे होंगे। तो इसके ऊपर प्रीवियस 2020 में क्वेश्चन आया हुआ है, पीसीआई बस क्या होती है, ठीक है, एस सी एस आई बस क्या होती है और आपकी यू एस बी बस क्या होती है। तो मेरे ख्याल से मैंने इसको शॉर्ट में बहुत ही सिंपल वे में आपको समझा दिया है। अब ये जो चैप्टर है बहुत सिंपल है, इसके अंदर आपने लगभग बहुत ही सिंपल चीज़ें हैं, ठीक है, एक बार पढ़ोगे खत्म हो जाएगा। अब बात करते हैं डेटा ट्रांसफ़र की। तो डेटा ट्रांसफ़र बेसिकली दो तरीके का होता है, एक होता है पैरेलल, दूसरा होता है सीरियल, ठीक है। मैंने क्या बोला, डेटा ट्रांसफ़र अपना दो तरीके का होता है, डेटा ट्रांसफ़र दो तरीके का होता है, एक होता है पैरेलल, दूसरा होता है सीरियल। अब जो सीरियल डेटा ट्रांसफ़र है वो भी दो तरीके का होता है, एक होता है सिंक्रोनस और एक होता है एसिंक्रोनस। अब अपने को पता है कि सीरियल जो है वो भी दो तरीके का होता है, सिंक्रोनस और एसिंक्रोनस। अब हम बात करते हैं एसिंक्रोनस की। तो भाई एसिंक्रोनस फिर से दो तरीके का होता है, एक होता है हैंड शेकिंग और दूसरा होता है अपना, आ, दूसरा होता है स्ट्रोक कंट्रोल, ठीक है, और एक होता है हैंड शेकिंग। तो ये दो तरीके का होता है। फिर से बता रहा हूँ अपन ने क्या क्या बात करी, जो डेटा का ट्रांसफ़र है वो दो तरीके का होता है, एक होता है पैरेलल, एक होता है सीरियल। और सीरियल फर्दर दो ट्रांस दो तरीके का होता है, है ना, एक होता है सिंक्रोनस, दूसरा होता है एसिंक्रोनस। एसिंक्रोनस फर्दर दो तरीके का होता है, एक हैंड शेकिंग, दूसरा क्या होता है स्ट्रोक कंट्रोल। तो इसके ऊपर डिफरेंस बिटवीन आते जाते हैं, जैसे स्ट्रोक कंट्रोल और हैंड शेकिंग के बीच का डिफरेंस आ गया, दूसरा एसिंक्रोनस और एसिंक्रोनस के ऊपर आ गया, तीसरा पैरेलल और सीरियल के बीच में आ गया। तो भाई ये सब पता होना चाहिए, सब पता होना चाहिए आपको, तो काम बन जाएगा। तीन क्वेश्चन तो डिफरेंस बिटवीन आपके इसी टॉपिक से हो गए, डेटा ट्रांसफर हो गया। अब पैरेलल क्या होता है, पैरेलल में क्या होता है कि जितने भी आपके इनपुट्स हैं, जितने भी मैसेज आपको पास करने हैं वो तुरंत चले जाते हैं। तो पैरेलल क्या होता है, फास्ट होता है, ठीक है। और जो सीरियल होता है as compare to parallel slow होता है, क्योंकि उसमें एक एक करके सारा डेटा ट्रांसफ़र होता है। तो पैरेलल में थोड़े अपने जो वायर्स होते हैं या फिर बिट्स होती हैं वो ज़्यादा यूज़ होती हैं, क्योंकि इकट्ठी सारी जाती हैं और सभी यूज़ हो जाती हैं, ठीक है। फास्ट होता है पैरेलल।
मान लिया, बट सीरियल थोड़ा स्लो होता है। सीरियल होता है दो तरीके का, मैंने आपको बताया था, सिंक्रोनस और एसिंक्रोनस। सिंक्रोनस जो है लगभग पैरेलल को फॉलो करता है, तो सिंक्रोनस भी फास्ट होता है। सिंक्रोनस में क्या होता है, सेंडर और रिसीवर की जो क्लॉक होती है सेम क्लॉक होती है, बट एसिंक्रोनस में दोनों की क्लॉक डिफरेंस होती है। तो ये आपको पार्ट समझ में आना चाहिए। अब दूसरी बात मैं करूँ कि एसिंक्रोनस भी दो तरीके का होता है, मैंने आपको बताया था। एक होता है आपका हैंड शेकिंग, दूसरा होता है आपका स्ट्रोक कंट्रोल। तो स्ट्रोक कंट्रोल में क्या होता है, सेंडर से रिसीवर हम एक ही यूनिट के थ्रू कर सकते हैं, बट हैंड शेकिंग में दो तरीके से अपन सेंडर से रिसीवर की तरफ जा सकते हैं, जाने की तरफ अलग, आने की तरफ अलग। इस तरीके से अपना डेटा ट्रांसफ़र कंप्लीट होता है। ये एक बहुत बड़ा टॉपिक है, डिफरेंस बिटवीन पढ़ो अच्छे से, कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। देखो मैंने बोला सीरियल ट्रांसफ़र डेटा और पैरेलल डेटा ट्रांसफ़र के ऊपर, सिंक्रोनस और एसिंक्रोनस के ऊपर, हैंड शेकिंग और फिर यहाँ पे स्ट्रोक कंट्रोल के ऊपर भी डिफरेंस बिटवीन पूछा जाता है। अब बात करते हैं यहाँ पे मोड्स ऑफ ट्रांसफ़र की। अभी अपने डेटा ट्रांसफ़र पढ़ा था, अब मोड्स पढ़ते हैं। मोड्स जो है बेसिकली तीन तरीके का होता है, एक होता है प्रोग्राम्ड आईओ, दूसरा है इंटरप्ट आईओ, तीसरा है डीएमए। यहाँ पे आप सभी को पता है, मैंने हर वीडियो में बताया डीएमए सुपर इंपॉर्टेंट है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि ये दोनों बेकार हैं, नहीं, अपने को क्वेश्चन आ सकता है या तो डीएमए से या फिर सीधा आ जाएगा मोड्स ऑफ ट्रांसफ़र लिखने को आएगा, ठीक है। तो भाई मोड्स ऑफ ट्रांसफ़र आएगा तो तीनों पता होने चाहिए, programmed IO, initiated interrupt IO और direct memory access. Direct memory access चलो आपने पढ़ लिया, बात खत्म। वैसे देखा जाए मैं तीनों का अच्छे से समझा देता हूँ। देखो तीनों को समझाने से पहले मैं बताऊंगा डायरेक्ट एक्सेस मेमोरी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बट अपने को दो और चीज़ें पढ़नी जो कि प्रोग्राम्ड आईओ और ये है इंटरप्ट इनिशिएटेड आईओ और तीसरा है डीएमए। ये तीनों क्या है, मोड्स ऑफ ट्रांसफ़र है, ठीक है, मोड्स ऑफ ट्रांसफ़र। इन दोनों में क्या होता है ना, इन दोनों में एक चीज़ कॉमन होती है, क्या, जो अपना इंटरेक्शन होगा वो सीपीयू से आईओ के बीच में होगा, ठीक है। बट डीएमए के थ्रू क्या होता है, डायरेक्ट होता है मेमोरी में, मतलब डीएमए का पूरा नाम ही है डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस। तो जो इंटरेक्शन है आईओ से मेमोरी का डायरेक्ट होता है, बट इनमें आईओ का इंटरेक्शन सीपीयू के थ्रू होगा और सीपीयू मेमोरी से एक्सेस होगा। तो इसमें थोड़ा सा ये दो चीज़ों में प्रोग्राम्ड आईओ और आई मतलब इनिशिएटेड आईओ में, इंटरप्ट इनिशिएटेड आईओ में क्या होगा कि आईओ जो होगा इंटरेक्ट करेगा सीपीयू से, फिर सीपीयू फर्दर इंटरेक्ट करेगा मेमोरी से, तो थोड़ा सा दिक्कतदायी होगा। बट डीएमए में क्या होता है, डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस का नाम से, तो आईओ जो है डायरेक्टली किस किसको एक्सेस करेगा, मेमोरी को। तो ये दोनों में अंतर है। दूसरा जो प्रोग्राम्ड आईओ है, पहला पार्ट जो था, ठीक है, प्रोग्राम्ड आईओ थोड़ा है सीपीयू को रखता है वेटिंग कंडीशन में, तो ये बेकार हो जाता है। इसी को इन्हेंस करके हम बनाते हैं भैया सेकंड चीज़ जो है initiated IO, interrupt initiated IO. इसमें क्या होता है कि सीपीयू वेट नहीं करता, सीपीयू को अगर आईओ नहीं मिलता है तो सीपीयू दूसरा काम में लग जाता है, ठीक है, तो वेट नहीं करता, जो कि अच्छी बात है। जो डिसएडवांटेज था प्रोग्राम्ड आईओ का वो कंप्लीट कर देता है इंटरप्ट इनिशिएटेड आईओ। फिर बात आती है डीएमए की, तो भाई डीएमए क्या है, डीएमए भाई बहुत सही चीज़ है, डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस करता है, इनपुट आउटपुट किसको, मेमोरी को डायरेक्ट एक्सेस करता है सीपीयू की कम से कम इंटरेक्शन से। तो यहाँ पे जो टाइम बचेगा वो अच्छा हो जाएगा और ये इस, इन, मतलब परफॉर्मेंस बहुत अच्छी हो जाएगी। अब डीएमए का डायग्राम भी पता होना चाहिए।
तो डीएमए का डायग्राम ये हो गया। और एक, एक और बेसिक डायग्राम होता है, तो वो मेरे ख्याल से इसमें नहीं दिया है। तो यहाँ पे अपनी यूनिट जो है पूरी ख़त्म नहीं होती है। अब इन्होंने यूनिट यहाँ पे कंप्लीट कर दी, बट मेरे ख्याल से इस यूनिट के अंदर अपने को अभी इंटरप्ट और पढ़ना है, ठीक है। तो इंटरप्ट देखते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, अगर इसमें कंप्लीट नहीं हो पाता है तो। वैसे इंटरप्ट आप सभी जानते हैं कि क्या होता है। इंटरप्ट कुछ नहीं होता है, इंटरप्ट होता है नॉर्मल जो कि अगर कोई प्रोसेस आप इसको सीपीयू, किसी प्रोसेस को सीपीयू एलोकेट हो गया मान लो, ठीक है, पी फोर को मान लो सीपीयू एलोकेट हो गया प्रोसेस नंबर फोर को, तो अब ज़रूरत है पी फाइव, पी फाइव अपनी एंटीवायरस प्रोसेस, मान लो इसमें कुछ एरर्स थे या इसमें कुछ मतलब आप समझ लो कुछ इस कोड में ऐसा चीज़ था जिसके थ्रू यार अपना जो ऑपरेटिंग सिस्टम है या फिर जो भी कंप्यूटर है उसको नीड हो गई एंटीवायरस की, जो कि प्रोसेस नंबर फाइव है। तो उस केस में क्या होगा, उस केस में कुछ नहीं होगा, जो अपना पी फोर है वहीं का वहीं रुक जाएगा जितना एग्जीक्यूट हुआ। पी फाइव जो एंटीवायरस की प्रोसेस थी वो आ गई और सी पी यू उसको एलोकेट हो गया, मतलब एंटीवायरस स्कैन करने लग गया। तो भाई इसको कहेंगे कि पी फोर यहाँ पे इंटरप्ट हो गया, तो ये इंटरप्ट हो गया। अब इंटरप्ट को हैंडल करने के लिए भी मैकेनिज्म है जिसका नाम है इंटरप्ट हैंडलिंग मैकेनिज्म, जैसे कि नाम है वैसे उसके काम है इंटरप्ट को हैंडल करने के। अब इसके अंदर अपन क्या क्या चीज़ें पढ़ेंगे, तो टाइप्स ऑफ इंटरप्ट भी इंपॉर्टेंट है। एक होता है हार्डवेयर, दूसरा होता है सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर के अंदर भी दो तरीके होते हैं, इंटरनल और एक्सटर्नल हार्डवेयर। सॉफ्टवेयर तो बेसिकली एक ही टाइप का होता है। तो ये होते हैं दोनों के टाइप्स, ठीक है। तो ये भी आपको इंटरप्शन पढ़ना है। देखते हैं नेक्स्ट यूनिट में क्या दिया है, जो दिया होगा वो अपन पढ़ा देंगे। तो इंटरप्ट लगभग हमने बेसिक बेसिक कंप्लीट कर दिया, ठीक है। तो अपनी यहाँ पे यूनिट नंबर थ्री जो है कंप्लीट हो जाती है। फिर अपन बात करते हैं यूनिट नंबर फोर की and last unit which is unit number five. तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि यूनिट नंबर जो थ्री है, जो इसके अकॉर्डिंग फोर है, बट जो यूनिट नंबर थ्री एक्चुअल है जिसका नाम है I/O interface, उसके अंदर इंटरप्ट नहीं दिया है। जैसे कि यहाँ पे मैं सोच रहा था दिया होगा, नहीं दिया पर, ठीक है। तो इंटरप्ट आपको पढ़ना है, ठीक है, नोट्स खुद से बनाओ उसके। इंटरप्ट बेसिकली मैंने आपको प्रीवियस अभी थोड़ी देर पहले पाँच दस मिनट पहले मैंने यही इसको अच्छे से एक्सप्लेन किया है, जस्ट बिफोर यूनिट नंबर फोर के। तो यूनिट नंबर थ्री में हम यही बात कर रहे थे कि भाई इंटरप्ट जो होता है वो भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा अलग से, बट इंटरप्ट पढ़ के जाना है, ऐसा नहीं छोड़ देना, इंटरप्ट के क्वेश्चन आ गए तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। अब हम बात करते हैं यूनिट नंबर फोर और नोट्स के अकॉर्डिंग फाइव यूनिट है, तो बट है मेन एक्चुअली फोर। इसके अंदर अपने को मेमोरी का हायरार्की पढ़नी है, जिसको बोलते हैं मेमोरी ऑर्गेनाइजेशन। रैम रोम क्या होता है, सेकेंडरी मेमोरी क्या होती है, बेसिक बेसिक एकदम। और अगर इसमें अच्छा क्वेश्चन बन गया तो है कैश मेमोरी का, जो हर साल आ रहा है कैश मेमोरी और उसकी मैपिंग, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है और कभी-कभी आ जाता है तो वर्चुअल मेमोरी भी पूछ लेता है, ठीक है। तो ये नॉर्मली यार सभी को पता है, मेमोरी के बारे में सभी को पता रहता है मैक्सिमम, क्योंकि आप लोग लैपटॉप खरीदते हो तो सबको पता है भाई रैम रोम क्या होती है, डिफरेंस क्या होता है दोनों में, ऑक्सिलरी मेमोरी क्या होती है, ऑक्सिलरी मतलब हार्ड डिस्क वगैरह ये सब, मैग्नेटिक टेप, तो सबको पता है भाई। इसके बारे में ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, बट आपको बेसिक ओवरव्यू दे देता हूँ। छोटा सा टॉपिक है, छोटी सी यूनिट है। तो मेमोरी हायरार्की के अंदर यही होता है भाई, सबसे जो छोटा होता है आपको पता है सीपीयू के अंदर रजिस्टर है, फिर कैश आती है, फिर रैम आती है, रैम को बोलते हैं मेन मेमोरी, ठीक है, और इन तीनों को बोलते हैं प्राइमरी मेमोरी।
ठीक है, ऐसा कुछ बोलते हैं। ऑप्टिमल डिस्क है, मैग्नेटिक डिस्क है, मैग्नेटिक टेप है, तो इनको बोलते हैं सेकेंडरी मेमोरी, ऑक्सिलरी मेमोरी भी कहते हैं कई जगह। तो जैसी ये छोटी होती है ये बड़ी होती जाती है, तो इनका जो साइज़ है नीचे जाने में बढ़ जाता है, मतलब रजिस्टर का साइज़ सबसे छोटा है, फिर कैश, रैम, इस तरीके से होता है। तो इनका जो साइज़ है वो भाई नीचे जाने में बढ़ता जाता है। मैग्नेटिक, ये सब क्या सेकेंडरी मेमोरी है। और इनका जो कॉस्ट है वो ऊपर जाने में बढ़ जाता है। आपको पता है रजिस्टर बहुत फास्ट होते हैं, कॉस्ट भी इनकी हाई होती है। जब भी रजिस्टर बहुत छोटे साइज़ के होते हैं, के बीज ए बीज में होते हैं, ठीक है। तो रैम ए जी बी वगैरह में हो जाती है, बट रजिस्टर्स के बी में होते हैं। तो रजिस्टर क्योंकि बहुत कॉस्टली होते हैं और काफ़ी स्पीडेबल होते हैं। तो बेसिक आपको हायरार्की बनानी मेमोरी की, इसी के बारे में सब बता दो, एकदम कचरा कर दो बता बता के, एकदम दो चार पेज आराम से भर सकते हैं अगर ये आ गया तो। फिर उसके बाद यहाँ पे रैम क्या होती है, रोम क्या होती है, सेकेंडरी मेमोरी क्या होती है, इन्हीं के बारे में पूरा डिस्कशन है। काफ़ी छोटी यूनिट है, अगर इसमें कुछ पढ़ने लायक है तो वो है भाई मैपिंग। एक मैपिंग हो गई, दूसरी हो गई कैश, बस ये आ गई। कैश जो है ना, यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, आपको पता ही कि कैश भी क्या एक मेमोरी है और ये भी फास्ट मेमोरी है, बट रैम रजिस्टर से स्लो है और रैम से फास्ट है, ठीक है, क्योंकि दोनों के बीच में आ रही है। तो यहाँ पे आपको पता है कि ये भी थोड़ी कॉस्टली होने वाली है, तो इसी के बारे में आपको बताना है और इसकी डिज़ाइनिंग के बारे में बताना है। तो ये क्वेश्चन जो है बार बार आ रहा है, तो इसके ऊपर यार डिस्कशन हो जाएगा आराम से, बहुत आसान है, बहुत ही ज़्यादा आसान है, ठीक है। तो कैश मेमोरी के बारे में पढ़ो, बात ख़त्म, यूनिट ख़त्म हो जाएगी। बेसिक आपको सबको पता है यार रैम क्या होती है, मैं क्या बताऊँ, रीड ओनली मेमोरी होती है रोम, रैंडम एक्सेस मेमोरी होती है रैम, रैम और रोम में क्या डिफरेंस है सबको पता है, आ जाएगा तो बना लेंगे, कोई बड़ी बात है नहीं। सेकेंडरी मेमोरी सबको पता है कि जो हार्ड डिस्क होती है, जो जिसमें अपन अपने प्रोग्राम्स या फिर डेटा को स्टोर करके रखते हैं, ठीक है। कैश मेमोरी मैं बता चुका हूँ कि कैश मेमोरी भैया जो दोनों के बीच में होती है, किन दोनों के रजिस्टर्स और रैम के बीच में, या फिर रजिस्टर और मेन मेमोरी के बीच में होती है कैश मेमोरी। कैश मेमोरी का जो कॉस्ट है वो भी हाई होती है एज़ कंपेयर टू रैम। इन तरीके से आप लिख सकते हो कैश मेमोरी किसके काम आती है, तो भैया कैश मेमोरी बहुत तरीके होती है, तीन चार तरीके की कैश मेमोरी होती है, तो उनके बारे में आप समझोगे, पढ़ोगे, अच्छे से समझ में आ जाएगा। एक बार गूगल कर लेना तो सारे नोट्स अच्छे से हो जाएंगे। rgpv नोट्स में नहीं इसमें प्रोवाइड करवा रहा हूँ क्योंकि इसमें अच्छे तरीके से नहीं दिया हुआ है, जो जो काम का चीज़ है वो हटा देते हैं ये लोग, पर ठीक है जो भी है अपने को रिवाइज़ करने के लिए आसान पड़ता है, ठीक है। फिर कैश मेमोरी, कैश मेमोरी हो जाएगी तो आपको पढ़ना है वर्चुअल मेमोरी, बात खत्म, यूनिट खत्म, सबको पता है भाई, ये बेसिक है, बेसिक, इसीलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि इसको बहुत जल्दी ख़त्म करेंगे। ये यहाँ पे अगर आप लोग यूनिट थ्री अपनी कंप्लीट करके यहाँ पे आ रहे हो तो मतलब आपका पूरा काम हो गया सीओ में, अब बचा कुछ नहीं है, अब ये बेसिक वाला पार्ट है, ठीक है। तो जो नेक्स्ट यूनिट है वो भी काफ़ी आसान है, माइक्रो प्रोसेसर्स के ऊपर है, वो भी कंप्लीट करेंगे दो तीन मिनट पाँच मिनट के अंदर ख़त्म हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। स्टार्टिंग की तीन यूनिट बहुत बड़ी है, और तीन भी नहीं कहूँगा मैं, दो यूनिट बहुत बड़ी है, उसके बाद काम ख़त्म है।
तो अपना अभी तक जिन्होंने पढ़ लिया तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि यूनिट नंबर फाइव और सिक्स, मतलब जो फोर और फाइव है according to R G P V, notes के अकॉर्डिंग नहीं बता रहा हूँ, नॉर्मल फोर और फाइव यूनिट जो है काफ़ी सिंपल है, काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। और इसमें कुछ नहीं है, नॉर्मल कॉन्सेप्ट है। तो बेसिक कॉन्सेप्ट देखेंगे, काम ख़त्म करेंगे। आप सभी लोगों को पता है कि भाई रैम क्या होती है, रोम क्या होती है, मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ प्रीवियस अभी जो यूनिट थी उसमें। अब जो लास्ट यूनिट है, फिफ्थ यूनिट है, बट सिक्स यूनिट rgpv के नोट्स के अकॉर्डिंग अपन तो बस यूनिट के नाम पता चल रहा है अपने को, है ना। इसका नाम है भाई मल्टी प्रोसेसर। अब इसका नाम ही है मल्टी प्रोसेसर, ठीक है। आप सभी को पता है भाई मल्टी प्रोसेसर मतलब सीपीयू जिसमें एक से ज़्यादा होंगे, ठीक है, उसको कहलाएंगे मल्टी प्रोसेसर। तो मल्टी प्रोसेसर क्या है भैया, बहुत ही ज़्यादा फास्ट होता है, ठीक है। इसमें प्रोसेसिंग बहुत ज़्यादा फास्ट होती है, बिकॉज एक भी सीपीयू अगर डिस मतलब खाली खा-, ख़त्म हो जाएगा, जिसकी वर्किंग सही नहीं चल रही, तो दूसरा सीपीयू वहाँ पे काम करना स्टार्ट कर जाएगा। मल्टी प्रोसेसर मतलब एक से ज़्यादा सीपीयू, हो सकता है दो, हो सकता है चार, हो सकता है पाँच, हो सकता है कुछ भी हो सकता है। तो ये मल्टी सीपीयू वाला काम होता है इसमें मल्टी प्रोसेसर। इसमें काम जो बहुत ज़्यादा फास्ट होता है, ठीक है। तो ये इसकी कैरेक्टरिस्टिक हो गई, यही उसमें कुछ एडवांटेजेस लिख लेना। अब मैं पूरा आपको बेसिकली यूनिट नहीं समझाने वाला हूँ, इसमें मैं आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक बताने वाला हूँ वो क्या है। तो बेसिकली जो आप देख रहे हो रिस्क और सिस्क, ये बहुत ज़्यादा बार आता है, ठीक है। इन दोनों में बीच में डिफरेंस भी आ जाता है, और कॉन्सेप्ट ऑफ पाइपलाइन, बस ये जो, जो मेन कॉन्सेप्ट है ना, ये आपको नहीं पता होंगे, बाकी सारी चीज़ें आपको मैक्सिमम केसेस में पता होंगी। कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है मल्टी प्रोसेसर, मल्टी प्रोसेसर क्या क्या होता है, इंटेल प्रोसेसर क्या होता है, आर्बिट्री इंटर, ये सब चीज़ पता है भाई, सबको बेसिक पता है। एक बार पढ़ोगे, रीड मारोगे, कंटेंट समझ में आ जाएगा। बट अपने को रिस्क और सिस्क नहीं समझ में आता, पाइपलाइंस की नहीं समझ में आती। कॉन्सेप्ट ऑफ पाइपलाइन क्या होती है, पाइपलाइन मतलब एक से ज़्यादा चीज़ों का अपन वर्क करते हैं, एक से ज़्यादा इंस्ट्रक्शन एक ही टाइम पे वर्क कर जाते हैं, तो इसकी स्पीड हो जाती है फास्ट और वर्किंग हो जाती तेज़, ठीक है। तो वो हो गया कॉन्सेप्ट ऑफ पाइपलाइन। दो मिनट के आंसर में सटाक से अपन एक्सप्लेन करते हैं, बट अपने को लिखना तो बहुत ज़्यादा पड़ेगा। आ गया तो, तो फिर अपन क्या करेंगे, अपन सब चीज़ें ए टू जेड समझाएंगे कि भाई इंस्ट्रक्शंस हो सकते हैं बहुत सारे। अब एक एक करके इंस्ट्रक्शन को फॉलो करेंगे तो उसमें लग जाएगा टाइम बहुत ज़्यादा। बट पाइपलाइन का कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि कॉन्सेप्ट ऑफ पाइपलाइन यही कहता है कि अपना जो इंस्ट्रक्शंस हैं उसको अपन एक ही साथ करें, मतलब पैरेलल इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करें, जिससे कि थ्रू अपने इंस्ट्रक्शन जो है वो ज़्यादा इंस्ट्रक्शन एक ही टाइम में एग्जीक्यूट हो जाए और जल्दी से अपना आउटपुट आ जाए। तो ये होता है कॉन्सेप्ट ऑफ पाइपलाइन। अब मैं आपको बताता हूँ जो सेकंड इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस यूनिट के अंदर, रिस्क और सिस्क। देखो इंपॉर्टेंट सब है, बेसिक सभी का नॉलेज रखो, मैं नहीं कह रहा कि बस यही पढ़ के जाओ, बेसिक सब पढ़ो कि मल्टी प्रोसेसर क्या होता है, स्ट्रक्चर कैसे होता है मल्टी प्रोसेसर का, बाकी इसकी फर्दर डिटेल्स पढ़ो, एडवांटेज पढ़ो, सब पढ़ के जाओ। बट बेसिक जो इंपॉर्टेंट जो आ रहा है उनको भी करना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि अपन को यही नहीं पता रिस्क और सिस्क क्या होता है। देखो अब इनके ऊपर मैं बात करता हूँ रिस्क और सिस्क, यहीं पे अपन यूनिट को एंड करते हैं और लगभग कंप्लीट हो जाएगी। यही, यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वैसे देखने की ज़रूरत नहीं, अपन को पहले से पता है रिस्क सिस्क क्या। तो भाई सिस्क क्या होता है और रिस्क क्या होता है। रिस्क और सिस्क दो बड़ी चीज़ें हैं, ठीक है। सिस्क का जो पूरा नाम है कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर्स, जैसा इसका नाम वैसा काम। कॉम्प्लेक्स मतलब खतरनाक, बड़ा होगा।
और रिस्क का मतलब है रिड्यूस्ड इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर। देखो I S के तो I S C तो सेम है, इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर, ये है कॉम्प्लेक्स, ये है रिड्यूस, बस खत्म। रिस्क रिड्यूस है, सिस्क कॉम्प्लेक्स है। तो भैया नाम से इसका पता चल रहा है कि भाई जो सिस्क होने वाला है वो कॉम्प्लेक्स होने वाला है। तो कॉम्प्लेक्स होने वाला है तो अब अपने को पता है कि सिस्क के अंदर और रिस्क के अंदर डिफरेंसेस पता चल गया। अब तो बेसिकली नाम से ही पता चल गया, दो डिफरेंस तो मैं ऐसे निकाल दूंगा। सिस्क में जो है टाइम ज़्यादा लगने वाला है क्योंकि कॉम्प्लेक्स है, और रिस्क में टाइम थोड़ा कम लगने वाला है। दो डिफरेंस ऐसे ही हो गए। अब रिस्क में टाइम ज़्यादा लगने वाला है तो अपन कह सकते हैं टाइम कंज्यूमिंग हो गया सिस्क, रिस्क में टाइम कम लगने वाला है तो भाई ये हो गया। अब सिस्क जो है वो लो एंड एप्लीकेशन को फॉलो करता है, जबकि रिस्क जो हो गया हाई एंड एप्लीकेशंस को फॉलो करता है। सिस्क जो है माइक्रो प्रोग्राम कंट्रोल यूनिट, मैंने आपको पढ़ाया था कंट्रोल यूनिट का डिज़ाइन के अंदर दो तरीके का होता है, एक होता है माइक्रो प्रोग्राम, दूसरा होता है अपना हार्ड वायर्ड, ठीक है। तो सिस्क फॉलो करता है माइक्रो प्रोग्राम्ड को और रिस्क फॉलो करता है हार्ड वायर्ड को, बस खत्म। एड्रेसिंग मोड सिस्क में बहुत ज़्यादा होते हैं, रिस्क में ना के बराबर होते हैं, बहुत कम होते हैं। तो ये कुछ मेजर डिफरेंसेस हैं, ठीक है। तो और एक और चीज़ है कि जो सिस्क में डेटा ट्रांसफ़र होता है मेमोरी से मेमोरी होता है, और रिस्क में रजिस्टर से रजिस्टर होता है, इसीलिए फास्ट होता है। रिस्क इसीलिए फास्ट हो जाता है। रजिस्टर नाम से ही आर मतलब रजिस्टर ही समझ लो, वैसे तो रिड्यूस्ड होता है। याद करने के लिए याद रखना कि जो ट्रांसफ़र ऑफ मेमोरी है वो ट्रांसफ़र कहाँ से कहाँ तक होता है, रजिस्टर टू रजिस्टर होता है रिस्क में, क्योंकि आर स्टैंड फॉर रिस्क और समझ रहे हो रजिस्टर, सॉरी, तो रजिस्टर हो गया, ठीक है। इस तरीके से अपन समझ सकते हैं। तो ये बेसिक डेफिनेशन हो गई, बेसिक इसी को अगर डेफिनेशन में आ गया रिस्क क्या होता है, सिस्क क्या होता है, डिफाइन कर दो, फिर डिफरेंस मार देना, क्या दिक्कत है। तो बेसिकली यहाँ पे अपना यूनिट फाइव वन से लेके पूरा कंप्लीट होता है, वन से फाइव हमने अच्छे से देख लिया। अब बात जो आती है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या हैं, पंद्रह क्वेश्चन मैंने जो बताए थे वो तो आपको लगाने लगाने हैं। इसके अलावा मैं और क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड करवाऊंगा, साथ में जो जो इंपॉर्टेंट छोटे छोटे टॉपिक्स हैं उनके ऊपर और डिटेल में सब चीज़ बताने वाले हैं कि किस तरीके से आपको नोट्स बनाने हैं, किस तरीके से आपको एग्जाम में पेपर में दिखना है। अभी तो आपने कंप्लीट कवर किया है, बट कंप्लीट कवर आप समझ रहे हो ना, शॉर्ट टाइम में ये सिर्फ रिवीजन है, क्विक रिवीजन होता है, इसके अपन सारी चीज़ें कंप्लीट नहीं कर सकते। इसके अंदर वही टॉपिक कंप्लीट करेंगे जो कि ज़्यादातर आ रहा है, ज़्यादातर पूछा गया है, जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो कंप्लीट करेंगे, बट पूरा कंप्लीट नहीं किया जा सकता। आप भी जानते हो कि एक घंटे में या फिर पैंतालीस पचास मिनट में कोई टॉपिक कंप्लीट नहीं होता है, ठीक है। बट ये ओवरव्यू है कंप्लीट पूरा COA का, यूनिट वन से लेकर फाइव तक का। तो मेरे ख्याल से आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। बहुत ही मेहनत लगती है यार एक कंप्लीट वीडियो बनाने में, तो यार लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो फटाफट, तो वीडियो शेयर होनी चाहिए बराबर।